Hello everyone, welcome to Unacademy JEE YouTube channel. I am Jayant Nagda, your JEE coach, और लेक्चर वन ऑफ modern physics में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, modern physics एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही आसान सब टॉपिक है फिजिक्स का। जैसे कि आप यहाँ पे समझ रहे हैं कि कुछ टॉपिक्स होंगे जो कि लास्ट में क्लास ट्वेल्थ में हमको पढ़ने होते हैं, उन सभी को कलेक्टिवली हम modern physics के अंतर्गत रखते हैं। आज के इस modern physics में हम photoelectric effect टॉपिक की शुरुआत करेंगे। photoelectric effect, उसके बाद डुअल नेचर ऑफ मैटर, उसके बाद एटॉमिक फिजिक्स, न्यूक्लियर फिजिक्स, और बच्चों इस तरह से आपको अल्टीमेटली पूरे modern physics का एक बेसिक से एडवांस लेवल तक का idea, content absolutely free. Unacademy JEE channel देख रहे हैं आप लोग। इस चैनल पे अगर पहली बार आ रहे हैं, मेक श्योर आप सब्सक्राइब्ड हैं और बेल आइकन आपने दबा दिया है। और यस बच्चों, एक बात ज़रूर बोलूँगा कि इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले आपको कोई प्री रिक्वेजिट्स की ज़रूरत नहीं है, कोई पुराने टॉपिक्स की नॉलेज नहीं है। इनफैक्ट ये एक वो टॉपिक है जो कि आपको केमिस्ट्री में भी हेल्प करेगा। यहाँ से आप जो चीज़ें पढ़ पाएंगे वो केमिस्ट्री में भी एज it is बहुत सारी चीज़ें, जैसे photoelectric effect का टॉपिक तो आपको केमिस्ट्री में भी पूछा जाता है। तो ये एक टॉपिक है जो कि डुअल बेनिफिट देता है। जिस तरह से डुअल नेचर होता है लाइट का, उसी तरह डुअल बेनिफिट के लिए तैयार हो जाइए physics as well as in chemistry. But make sure आप सारे लेक्चर्स को इनको शुरू से लास्ट तक फॉलो करेंगे on the only Unacademy JEE YouTube channel, जहां पे highest quality education absolutely free of cost. आपको भी मालूम है कि आपको इससे बेटर नहीं मिल सकता, नहीं आपने खोज भी लिया हर जगह। तो इस चैनल को मेक श्योर आपने सब्सक्राइब कर दिया, रेड बटन दबा दिया है। अपनी एजुकेशन की रेवोल्यूशन चलती रहे, उसके लिए एक प्रण, एक निश्चय जरूर लें बच्चों कि इन सभी लेक्चर्स को आप लोग डिलीजेंटली, कंसिस्टेंटली लेक्चर वन से लास्ट लेक्चर तक जरूर देखेंगे। सीक्वेंशियली जेपीपीस करेंगे, डीपीपीस करेंगे, पीवाईक्यू सेशंस करेंगे। Junoon-e-JEE सीरीज चालू है, बहुत सारी चीज़ें जो आप लोग नहीं फॉलो कर रहे हैं अभी तक, मेक श्योर आपने इस चैनल पर रेगुलरली कम्युनिटी पोस्ट भी देखा ताकि आपको मालूम रहे। और बच्चों अपनी हैशटैग jee live daily की रेवोल्यूशन, क्वालिटी एजुकेशन की रेवोल्यूशन को सपोर्ट भी करते रहें। साथ में वो लाइक बटन दबाते, यहाँ एक शेयर बटन है हैशटैग jee live daily से जब भी आप शेयर करें बच्चों, मेक श्योर आप वो हैशटैग jee live daily ज़रूर यूज़ कर रहे हैं। इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक पे जब भी आप इनको शेयर करते हो, हम लोग भी वहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। आपके इन मैसेजेस को, इनकी इन शेयर्स को देख के ही हमारा प्रोत्साहन, हमारा मोटिवेशन अलग लेवल पे होता है और गांव-गांव में बच्चे बच्चों को हम लोग रीच कर सकें, उनकी मदद कर सकें। अगर फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स इलेवन ट्वेल्थ का आपका कोई भी टॉपिक आपको पढ़ना है, आपको एक चीज़ करनी है, live daily dot M E slash JEE, इस लिंक को यू आर एल बॉक्स में लिखेंगे, एंटर मारेंगे, सारे लेक्चर्स आपको एक ही जगह पे, सारे नोट्स आपको एक ही जगह पे without any login, without any ads मिल जाएंगे। तो live daily dot M E slash JEE without spaces लिखना, एंटर मारना, उसके बाद आपको ये video library, digital video book जरूर मिल जाएगी। फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स के इलेवन ट्वेल्थ के सारे टॉपिक्स यहाँ पे ऑलरेडी कवर हैं।
लेकिन आपको इसको बुक मार्क करके रेगुलरली विजिट करना पड़ेगा, क्योंकि सिर्फ इसको सेव कर देने से आपकी बात नहीं बनेगी। इसको रेगुलरली विजिट करते रहे, साथ साथ अपने टेलीग्राम पे जुड़ जाएं। अपने टेलीग्राम ऐप पे आप लोग सर्च कर सकते हैं Unacademy JEE चैनल को, जहाँ पे जो बहुत सारी और एक्टिविटीज़ कर रहे हैं। हमने अभी बहुत सारी स्पेशल क्लासेस में revision sessions, doubt clearing sessions, interactive and guidance session, जो बच्चे इस साल सेलेक्ट हो गए हैं उनके इंटरेक्शन के लिए, गाइडेंस के लिए, डाउट्स के लिए और इस तरह के बहुत सारे फीचर्स हम करते हैं अपनी स्पेशल क्लासेस में। तो उसकी अपडेट्स आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, अनअकैडमी की प्रोफाइल की लिंक है, वो कुछ इस तरह से दिखती है, तो आप उसे भी डिस्क्रिप्शन में ये अनअकैडमी प्रोफाइल को फाइंड करके फॉलो अप जरूर कर ले। सारे के सारे important notifications including those guidance sessions आपको मिल जाएंगे। ऑलराइट बच्चों, और यही एक एनवायरनमेंट है जो कि आपको अपने मंजिल तक पहुंचाएगा, चाहे आपकी जेई, नीट, कोई भी एग्जाम अपनी फाइनल डेस्टिनेशन है, ये एनवायरनमेंट, ये गाइडेंस आपको डेफिनेटली हेल्प करेगी, क्योंकि ये एग्जाम्स भी अब धीरे धीरे कंप्यूटर बेस्ड एनवायरनमेंट में आ रहे हैं। टाइम लिमिट में आपको बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं, एक प्रेशर होता है बच्चों पे, आसान क्वेश्चन होते हैं वो भी टाइम लिमिट की वजह से गलत हो जाते हैं। तो इसी वजह से ये पोल बाउंड प्रैक्टिस आपको अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन पे, अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे हेल्प करेगा। As I said, there are many many classes which are absolutely free, lots of test. Unacademy learning app या डिस्क्रिप्शन के लिंक को फॉलो करते रहे। इस तरह के बेहतरीन रिजल्ट्स अपने बच्चे ऑलरेडी ला चुके हैं कि ऑल इंडिया रैंक 1 JEE Main में इस बार पहले ही बैच से, अनअकैडमी का ये पहला ही बैच है और JEE Main all India rank 1 अपने ही स्टूडेंट्स लेके आए हैं। बहुत सारे बच्चे 100 percentile, overall 100 percentile as well as subject specific 100 percentile, और बहुत सारे बच्चे अपने अमेजिंग 99.9 प्लस परसेंटाइल लाए हैं। तो यस, यही पूरी चीज़ को देखते रहें बच्चों, दिस यूट्यूब चैनल, दो स्पेशल क्लासेस, एंड अगर आप ऑल एक नेक्स्ट लेवल पे ग्रेजुएट करना चाहते हो तो अनअकैडमी का एक सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म है जहां पे अपने स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज होते हैं, एक बैच फॉर्मेट में पढ़ाई चलती है। इसकी सबसे बेहतरीन बात यह है कि एक ही बैच में फॉलो करने से आपको, अ, लेक्चर्स के साथ डीपीपी, उनके डिस्कशंस, उनके डाउट्स और अल्टीमेटली टेस्ट देने का मौका भी मिलता है। और सबसे बेहतरीन बात यह है कि आप सिर्फ एक ही बैच का हिस्सा नहीं रहते, वंस you पे, क्योंकि आपने अपने हार्ड अर्न्ड मनी को लगाया है, आपको सारे बैचेस की, सारे टेस्ट सीरीज की एक्सेस एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली ओपन हो जाती है। तो this is your subscription model, जहाँ पे इंडिया के बेहतरीन एजुकेटर्स, वो कोटा के एजुकेटर्स जिनके लिए आप लोग कोटा जाने की सोच रहे थे, वो भी यहीं पढ़ाते हैं। वो ऐसे ऑथर्स जिनकी बुक्स आप ऑलरेडी पढ़ रहे हैं, DC Pandey sir, N Awasthi sir, M S Chauhan sir, इनके आपने बुक ज़रूर संभाल के रखे होंगे। इनसे लाइव पढ़ने का मौका जाने के लिए आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है या अनअकैडमी की लर्निंग ऐप को डाउनलोड करना है। उनमें जो प्लान स्टार्ट कर रहे हैं उनको मैं जल्दी से बता दूं, ये sixty five rupees per month, rupees seventy, seventy five rupees per month, इस तरह के कुछ प्लान्स हैं। आप सोचिए, देखिए, इनफैक्ट पहले ट्राई करिए, उसी के बाद बाई करिए। ये सारी की सारी एक्सेस देता है, all the courses done by every educator. Just think about this यार, एक पेमेंट में आपको सारे के सारे कोर्सेज मिल जाएंगे। Not you are not paying for just one single course या वन सिंगल बैच। सारे courses done by every educator, every every time. आपको ऐसा नहीं कि आने वाले कोर्सेज मिलेंगे, पिछले हो चुके कोर्सेज के एक्सेस मिलेगी। आने वाले कोर्सेज लाइव होंगे, उनमें आप डाउट्स पूछ सकते हैं, डाउट्स को लिख कर डाउट को मुंह बोली आप पूछ सकते हैं। बहुत सारी प्रैक्टिस मटेरियल है पीडीएफ फॉर्म में, प्रिंटेड फॉर्म में, आइकॉनिक में, और बहुत सारे टेस्ट सीरीज। तो आपको बुक्स पे और टेस्ट सीरीज पे एक्स्ट्रा पैसा लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। और जब आप एनरोल करते हैं, जयंत कोड आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट भी देता है। जयंत मेरा पर्सनल कोड है। आप जब भी इसे लगाते हैं, आप इन लेक्चर्स को एंजॉय कर रहे हैं, इनसे जुड़े हुए हैं, ये मुझे पता चलता है। And when you come into our eleven twelfth और ड्रॉपर्स के बैचेस, let us know बच्चों, let us know how else we can help you. तो इस तरह का अपना कारवा, इस तरह की अपनी जो क्वालिटी एजुकेशन की रेवोल्यूशन चलती रहे। अपकमिंग बैचेस की इन्फॉर्मेशन मैं एंड ऑफ द वीडियो में दूंगा, लेकिन यहाँ पे अभी मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। Are you also excited enough? Give me a thumbs up, give me a heart in the live chat, और हम लोग बिगिन करते हैं। ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ें हम लाइट के बारे में समझ चुके हैं, बोल चुके हैं। ऑलरेडी हमने यहाँ पे पुराने कुछ interference experiments, for example Young's double slit experiment और डिफ्रैक्शन एक्सपेरिमेंट्स देखे हैं। उनका रिजल्ट, उनका आउटपुट तो आपको मालूम ही है कि दो स्लिट से जब लाइट जाती है तो दो बैंड नहीं बनते, इस तरह के बहुत सारे बैंड्स बनते हैं। ये मैक्सिमा मिनिमा, मैक्सिमा मिनिमा का interference pattern Young's double slit experiment से बनता है और ये ये बताता है कि आपका लाइट वेव नेचर रखता है। तो बच्चों, लाइट के वेव नेचर के प्रमाण हमने अभी जस्ट एक सीरीज कंप्लीट करी है वेव ऑप्टिक्स, उसमें देखे ही देखे हैं। आपको यहाँ पे ये भी बात पता है कि light has both wave characteristics and particle characteristics, और जो वेव नेचर बताते हैं वो एक्सपेरिमेंट्स में सबसे बड़ा, सबसे हिला देने वाला एक्सपेरिमेंट ही यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट था। 1801 में इनको you know ये पता चला कि इस तरह से एक इंटरफेरेंस भी शो करता है लाइट, और लाइट अगर इंटरफेरेंस शो कर रहा है इसका मतलब वो डेफिनेटली वेव है। नॉट जस्ट इंटरफेरेंस एक्सपेरिमेंट, इसके बाद में और भी बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स आए, जैसे कि सिंगल स्लिट डिफ्रैक्शन एक्सपेरिमेंट, कि एक सिंगल स्लिट से जब लाइट गुजरती है तो वो अपना पाथ बेंड कर लेती है। लाइट वैसे तो स्ट्रेट लाइन में जाती है, बट अगर इस सिंगल स्लिट से वो अपना पाथ बेंड कर लेती है, ये एक डेफिनेट प्रमाण है, प्रूफ है कि लाइट का एक वेव नेचर है। इसे, इस प्रॉपर्टी को हम डिफ्रैक्शन कहते हैं। तो apart from interference experiment, diffraction, जिसको हमने lecture number nine of wave optics में पढ़ना, अगर अभी अभी तक आपने नहीं देखा है तो you have literally missed out highest of the highest level. मतलब बहुत सारी बुक्स में जो क्लेम करते हैं iit jee का एडवांस लेवल हम पढ़ाते हैं, वो इन्फॉर्मेशन भी आपको नहीं मिलेगी जो अपने लेक्चर्स में जो फ्रीली अवेलेबल है उनमें मिल जाएगी। तो लेक्चर नंबर नाइन वेव ऑप्टिक्स का डिफ्रैक्शन देखना आप लोग को, बहुत सारी इंटेंसिटी रिलेटेड भी चीज़ें डेप्थ में मिलेगी। और लेक्चर नंबर टेन में हमने पोलराइजेशन एक प्रॉपर्टी पढ़ा था जिसमें लाइट का वेव नेचर फिर से एस्टैब्लिश होता है। मतलब लाइट के वेव नेचर को लेकर यहाँ पे किसी को भी इस पॉइंट तक है ना, क्योंकि हमने वेव ऑप्टिक्स पढ़ा हुआ है, लाइट का एक वेव फिनोमिनन होता है, ये बात आपको डेफिनेटली कहीं ना कहीं से तो पता चली होगी। सपोज आपने वेव ऑप्टिक्स नहीं पढ़ा, सपोज मैंने जैसे लेक्चर के शुरुआत में बोला कि आप लोग को इस सीरीज को पूरी तरह देखने के लिए पुराने टॉपिक्स की ज़रूरत नहीं है, कोई प्री रिक्विजिट्स नहीं है, चाहे मैकेनिक्स, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, ऑप्टिक्स तक आपने उड़ा दिया है, कोई दिक्कत नहीं है बच्चों। We are there, we are there to take care of you. And ये पूरी सीरीज modern physics की लेक्चर वन से लास्ट लेक्चर तक जरूर फॉलो करनी है आपको, ताकि सारी की सारी चीज़ें आपको टाइम टू टाइम अब बैकलॉग में नहीं कवर करनी पड़े, टाइम टू टाइम हो जाए, लाइव अटेंड करना। तो बच्चों ये प्रॉपर्टीज, ये एक्सपेरिमेंट्स हैं जिन्होंने वेव नेचर को शो किया है, वेव नेचर को एस्टैब्लिश किया है। कौन से हैं ये? Interference, Young's double slit experiment उसका प्रूफ है, फ्राउनहोफर डिफ्रैक्शन और पोलराइजेशन। ये तीनों चीजें क्या बता रही है कि लाइट का वेव नेचर है। बट क्या कोई ऐसे एक्सपेरिमेंट्स हैं जिन्होंने लाइट के पार्टिकल नेचर को भी एस्टैब्लिश किया है, स्पेशली मॉडर्न वर्ल्ड में? क्योंकि modern physics की अब हम बात कर रहे हैं तो पिछले सौ सालों में जो चीज़ें आई हैं हमारे सामने, हम उनकी विशेषतः बात करेंगे। तो बच्चों यहाँ पे आपको are there any other experiments जो आप रिकॉल कर पा रहे हैं, लाइव चैट में जरूर लिखना, जो कि आप सोच रहे हैं कि पार्टिकल नेचर ऑफ लाइट को भी शो करता है। सबसे बड़ा एक्सपेरिमेंट जिसने इन सारे एक्सपेरिमेंट्स के बाद में तहलका अगेन मचा दिया, आपको याद होगा कैसे वेव ऑप्टिक्स में हमने बोला था, इंटरफेरेंस एक्सपेरिमेंट में सबसे पहले जो न्यूटन की एक कॉर्पस्कुलर थ्योरी थी उसको ये बता दिया था कि गलत है, यानी कि इतने बड़े जायंट साइंटिस्ट न्यूटन की अगर कोई बात को रिफ्यूट कर रहा है कोई एक्सपेरिमेंट, मतलब कुछ ना कुछ तो बात होगी। तो लाइट का वहां पे डुअल नेचर, ये wave nature and similarly particle nature बताने वाला एक photoelectric effect एक्सपेरिमेंट था। तो because this experiment is so so important, इसको हम सबसे पहले लेते हैं। Modern physics का पढ़ने का यही तरीका होना चाहिए कि आप सबसे पहले यहाँ पे photoelectric effect के बारे में जाने। कई बार आप लोग केमिस्ट्री में, इलेवेंथ में, फिजिक्स में, फिजिकल केमिस्ट्री में भी ये चीज़ें पढ़े होते हैं, आपको आसानी होगी। photoelectric effect बच्चों क्या होता है? When a light of sufficiently high frequency, ये वर्ड शायद आपने सुने भी हो, नहीं सुने हैं तो एक बार नोट डाउन जरूर करना ये दो लाइनें about the photoelectric effect, heading भी बना देना इस पॉइंट पे कि photoelectric effect is when a light of sufficiently high frequency, यहाँ पे आपको दिख रही है ये लाइट ऑफ हाई फ्रीक्वेंसी, यहाँ पे वॉयलेट लाइट आपको जो दिख रही है, तो this is the incoming light incident on the surface of a metal. कहाँ पे गिर रही है ये? This is falling on the surface of a metal and उसका आउटकम क्या हो रहा है, उसका आउटपुट क्या आ रहा है कि इलेक्ट्रॉन्स आर इजेक्टेड। तो राइट साइड में जो चीज़ आप देख रहे हैं वो इलेक्ट्रॉन्स हैं, जैसे कि मेटल्स में इलेक्ट्रॉन्स की भरमार होती है। हमें मालूम है कि यहाँ पे कंडक्टर्स में, मेटल्स में एक सी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होता है। बच्चों हमने ये करंट इलेक्ट्रिसिटी में भी ये चीज़ें पढ़ी है, आपको याद होगा कि थर्मल फिजिक्स में भी इनफैक्ट हमने ये सारी चीज़ें पढ़ते हैं कि thermal conduction as well as electrical conduction दोनों को कौन सपोर्ट करता है, कि यहाँ पे मेटल्स के अंदर बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ना, ये जो आपके पॉजिटिव आयंस है रेड कलर के, ये फिक्स्ड रहते हैं, ये मेटल आयंस अपने एक लैटिस स्ट्रक्चर को फॉलो करते हैं, लैटिस स्ट्रक्चर का पार्ट होता है, फिक्स्ड रहते हैं, इनके बीच में किसी तरह का एक प्रॉपर स्ट्रक्चर होता है ताकि इनकी जो प्रॉपर्टीज़ होती है मेटल्स की, क्या प्रॉपर्टीज़ होती है कि ये हार्ड रहते हैं, ये एक दूसरे से जुड़े रहते हैं, इनको तोड़ना बहुत मुश्किल है, है ना, और लस्चरस होते हैं, इनकी जो शाइन आती है वो भी इस तरह के एक प्रॉपर स्ट्रक्चर से, लैटिस स्ट्रक्चर से आती है, जो सॉलिड स्टेट केमिस्ट्री में आप पढ़ते हैं ना। तो इस तरह का मेटल आयंस तो फिक्स्ड रहते हैं, लेकिन what is free around them, what is free to move around them is the electrons. तो जब ये इलेक्ट्रॉन्स इतने फ्री होते हैं तो इनको मेटल की सरफेस से निकाल पाना आसान हो जाता है if you are using a light of particular frequency. यहाँ पे जो आप इनपुट में लाइट डाल रहे हैं उसकी अगर एक सफिशिएंटली हाई फ्रीक्वेंसी, देखना वर्ड्स भी कैसे हैं कि सफिशिएंटली हाई फ्रीक्वेंसी रखेंगे तब जाके आपको मेटल की सरफेस के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स थे पहले वो अब बाहर आ जाएंगे, और बाहर आते हुए वो इलेक्ट्रॉन्स की हम काइनेटिक एनर्जी को भी मेजर कर पाएंगे। उनकी काइनेटिक एनर्जी के लिए भी हम एक सेटअप लगाएंगे यहाँ पे, और यहाँ पे अल्बर्ट आइंस्टाइन का भी क्या रोल रहा है वो भी समझेंगे। तो बच्चों सबसे पहली बात, मेटल के अंदर फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। मेटल का स्ट्रक्चर क्या होता है, फिक्स्ड लैटिस स्ट्रक्चर होता है, पॉजिटिव आयंस फिक्स्ड होते हैं, लेकिन उसके आसपास में जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो इजीली मूवेबल होते हैं। सारे इलेक्ट्रॉन्स नहीं, जो बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स तो बाउंड होते हैं सेंट्रल एटम से। इनफैक्ट यहाँ पे आपको मालूम होगा कि न्यूक्लियस से बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन होता है मेटल्स की। अगर हम बात कर रहे हैं आयरन, कोबाल्ट, निकल, है ना, ये कॉपर, इस तरह के एल्यूमिनियम, बहुत सारे मेटल्स जो आप पीरियोडिक टेबल में पढ़ते हो उनके अंदर ऑब्वियसली बहुत सारे प्रोटॉन्स हैं, तो उनके अंदर जो आसपास में इनर ऑर्बिट्स में इलेक्ट्रॉन्स है वो तो हाईली बाउंड है, लेकिन लूजली बाउंड कुछ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इसी वजह से उनकी एक सी you two plus इस तरह की पोलैरिटी आ जाती है। इसी वजह से आपको यहाँ पे कुछ इलेक्ट्रॉन्स जो कि फ्री है, रिलेटिवली फ्री है, बट फ्री भी ऐसे नहीं कि आप मेटल को अगर झुका देंगे तो उसमें से गिर पड़ेंगे, आप समझ रहे हैं। यहाँ पे फ्री, अ, इलेक्ट्रॉन्स का मतलब ये है कि वो थोड़े से लूजली बाउंड है, एक टर्म हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं, electrons are bound but they are loosely bound to the central atom, ठीक है। तो these are loosely bound to the metal ions, and इस वजह से यही इलेक्ट्रॉन्स अल्टीमेटली इलेक्ट्रिसिटी के कंडक्शन में, चाहे वो इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन हो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक इलेक्ट्रॉन्स का एक फ्लो बन जाए, या फिर थर्मल कंडक्शन के लिए भी हेल्प करते हैं। इनफैक्ट थर्मोडायनेमिक्स में भी हम एक पॉइंट पे जब कंडक्शन की बात करते हैं, थर्मल कंडक्शन पार्ट 4 में अपन पढ़ते हैं, वो लास्ट क्लास में पढ़ते हैं, उसमें भी इन्हीं इलेक्ट्रॉन्स को रिस्पॉन्सिबल फॉर थर्मल कंडक्शन मानते हैं। तो जो ये सारे पॉइंट्स जो कि आपको कभी-कभी है ना कहीं ना कहीं आ जाते हैं, आपको इस पॉइंट पे शायद लगा होगा कि थर्मल फिजिक्स का क्या, डोंट वरी, थर्मल फिजिक्स के भी सबसे बेहतरीन वन शॉट रिविजन्स हमने दो साल पहले ही बना लिए थे। आपको याद होगा अगर कुछ बच्चे अपने रेगुलेटेड चैनल पे rank booster series, rank booster course one dot O में ही हमने थर्मल फिजिक्स को स्पेशल क्लासेस में कवर किया था। डिस्क्रिप्शन में अनअकैडमी की प्रोफाइल की लिंक है। पार्ट वन टू थ्री फोर चार पार्ट सिर्फ देख के आप लोग थर्मल फिजिक्स को उस लेवल पे कर सकते हो जिससे कि बच्चों का उस साल में थर्टी नाइन परसेंटाइल से नाइन्टी प्लस परसेंटाइल हो गया था। तो जस्ट थिंक अबाउट दिस, बहुत सारे ये सेशंस आपको ऑलरेडी स्पेशल क्लास में किए, but let's come to the point बच्चों। यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स जो कि रिलेटिवली फ्री है वो इलेक्ट्रिसिटी के कंडक्शन के लिए एंड थर्मल कंडक्शन दोनों के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, और यही सारे इलेक्ट्रॉन्स अल्टीमेटली आपको किसी भी टाइप के कंडक्शन के लिए हेल्प करते हैं। मतलब मेटल के अंदर फ्रीली अवेलेबल इलेक्ट्रॉन्स हैं जो कि सेंट्रल मेटल आयन्स हैं, लूजली बाउंड है, लेकिन फिर भी अगर आप उस पर एक लाइट डालेंगे तो वो बाहर निकल के आएंगे। बट बच्चों अब यहाँ पे देखना, कोई भी लाइट यहाँ पे वर्क नहीं करती है। photoelectric effect करने के लिए light of a particularly low frequency या light of a particularly high wavelength आपको चाहिए होती है। यहाँ पे देखना, यहाँ पे अगर आप एक येलो लाइट इंस्टेड यूज कर रहे हो, पिछले एक्सपेरिमेंट में हमने, पिछले डायग्राम में हमने वॉयलेट लाइट यूज करी थी, तो येलो लाइट और वॉयलेट लाइट में डिफरेंस क्या है? उनकी वेवलेंथ का डिफरेंस है, उनकी फ्रीक्वेंसी का डिफरेंस है, राइट। तो यहाँ पे जो भी लाइट आप यूज कर रहे हो, हर एक लाइट के लिए ये photoelectric emission, photoelectric effect नहीं होगा। आप देख रहे हो यहाँ पे येलो लाइट यूज करने पे राइट साइड में इलेक्ट्रॉन्स का एमिशन नहीं हो रहा है। तो क्या वजह है कि आपको किसी केस में तो इलेक्ट्रॉन्स निकलते हुए दिखेंगे, किसी केस में यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स नहीं भी निकलते हुए दिखेंगे? बिकॉज जब आप एक पर्टिकुलरली लो फ्रीक्वेंसी या हाई वेवलेंथ, बच्चों दोनों चीजें एक दूसरे से रिलेटेड है, please take notice of this कि लो फ्रीक्वेंसी बोल रहे हैं आप या फिर हाई वेवलेंथ बोल रहे हैं, दोनों एक ही चीज़ है, क्योंकि किसी भी वेव के लिए फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ में कैसा रिलेशन होता है, एक इनवर्स रिलेशन होता है। क्या हमको किसी भी वेव की velocity v is equal to frequency into lambda वाला फॉर्मूला पता है? यहाँ पे आप ये फॉर्मूला अपने डायमेंशनल एनालिसिस से भी समझ सकते हैं कि वेवलेंथ मीटर में है, फ्रीक्वेंसी पर सेकेंड में है, तो मीटर पर सेकेंड यानी कि वेव की स्पीड का ये फॉर्मूला फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ की टर्म्स में ऐसे लिखा जाता है। तो आप यहाँ से देख सकते हो कि frequency is inversely proportional to wavelength, और जब आप हाई फ्रीक्वेंसी की बात करेंगे लो वेवलेंथ हो जाएगी and vice versa. Low frequency की हम यहाँ बात कर रहे हैं, हाई वेवलेंथ जब आपके पास अवेलेबल है, for example red colour, red colour की वेवलेंथ क्या होगी, सेवन हंड्रेड नैनोमीटर, मतलब वो हाईएस्ट वेवलेंथ आपको अवेलेबल है। उसी के पास के कलर येलो की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। तो देखना अगर इस तरह की लाइट अगर आपको येलो लाइट मेटल की सेम सरफेस पे फॉल करती हुई दिख रही है, it falls on the metal surface, the output is no electrons are ejected. इस तरफ कोई भी इलेक्ट्रॉन इजेक्ट नहीं हो रहा है। उसका कारण क्या हो सकता है कि आपके पास यहाँ पे इनफ फ्रीक्वेंसी नहीं है, वेवलेंथ की कंडीशन मेट नहीं कर रही है, इस वजह से आउटपुट में इलेक्ट्रॉन्स नहीं आ रहे हैं। When the light beam below the threshold frequency है, यहाँ पे एक मिनिमम पॉसिबल फ्रीक्वेंसी होगी जिसके लिए एक्सपेरिमेंट होता है, तो वो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी को अगर हम एफ नॉट बोलते हैं, तो वो फ्रीक्वेंसी लाइट की अगर एफ नॉट से कम है, उस केस में there is no photoelectric emission, there is no photoelectric emission, है ना। फ्रीक्वेंसी इनफ नहीं है, फ्रीक्वेंसी इतनी ज़्यादा नहीं है कि फोटो इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे एमिट हो सके, उसकी एक कंडीशन हो जाती है यहाँ पे थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, एक नया टर्म हम डिस्कस कर रहे हैं, this is being represented by F naught. तो एफ नॉट से जब कम फ्रीक्वेंसी होगी कोई एमिशन नहीं होगा। ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है कि जब भी हम किसी इलेक्ट्रॉन की बात कर रहे हैं यहाँ पे, वो इतना भी वेला नहीं है, इतना भी ज़्यादा इजीली अवेलेबल नहीं है कि आप उस पर लाइट डालोगे और वो बाहर निकल आएगा। बच्चों देख रहे हैं आप यहाँ पे ये जो भी इलेक्ट्रॉन्स हैं, चाहे वो फ्रीली अवेलेबल है, है ना, फ्री इलेक्ट्रॉन्स इनको बोलते हैं, लेकिन फिर भी मेटल आयंस की प्रेजेंस की वजह से उनको मेटल की सरफेस से बाहर निकालने के लिए आपको एक एफर्ट डालना पड़ेगा। इस इलेक्ट्रॉन को मेटल की सरफेस से बाहर डालने के लिए, बाहर निकालने के लिए आपको एक मिनिमम पॉसिबल एनर्जी ज़रूर प्रोवाइड करना पड़ेगा। अगर वो लाइट की मिनिमम पॉसिबल एनर्जी नहीं है तो उस केस में ये इलेक्ट्रॉन्स क्या बोलेंगे, बाहर आने से मना कर देंगे, बोल देंगे कि नहीं अभी मैं नहीं आ सकता, अभी मुझे काम है। इनको बेसिकली इनफ मोटिवेशन नहीं है कि ये अपने इस क्लास ट्वेल्थ बोर्ड के माइंडसेट से JEE Main लेवल पे आ सके। तो कोई बात नहीं, अपने पास हर एक तरह की फ्रीक्वेंसी वाले लेक्चर्स हैं जो कि आपको डेफिनेटली इतना मोमेंटम, इतना ज़्यादा मोटिवेशन देंगे कि बच्चों आप निकल आ पाए। तो वो जो मोटिवेशन, वो जो मिनिमम वर्क आपको चाहिए उसे हम बोलते हैं वर्क फंक्शन। इनफैक्ट इस चीज़ को भी लिखें तो जो जो चीज़ें मैं आपको बोल रहा हूँ ना, जो बच्चे नए हैं चैनल पे शायद नहीं जानते, जो जो चीज़ें मैं आपको बोलने के लिए, लिखने के लिए बोल रहा हूँ उन्हीं चीज़ों को लिखें, सारी चीज़ों को आपको नहीं लिखना है। आपको पता ही है कि डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ नोट्स भी आपको मिल जाएंगे फॉर योर क्विक रिविजन। उन पीडीएफ नोट्स को आप लोग मोबाइल पे खोल के live daily dot M E slash J mobile पे खोल के उसको फ्लैश कार्ड की तरह जब आप स्क्रॉल करेंगे, जैसे आप अपनी फेसबुक और इंस्टा फीड को स्क्रॉल करते हैं ना, इन नोट्स को कभी कभी स्क्रॉल कर लिया कीजिए, इससे क्विक रिवीजन होता है और इसी तरह से बच्चे अपने अच्छी परसेंटाइल के साथ पास हो जाते हैं। तो बच्चों यहाँ पे देखना आप लोग, अगर वर्क फंक्शन एक और टर्म हम डिफाइन कर रहे हैं तो लिख लेना इसको, this is the minimum energy required by an electron to escape from a metal surface, है ना। बात क्या होगी कि इलेक्ट्रॉन्स भी यहाँ पे जो मेटल के पॉजिटिव आयंस हैं उनसे अट्रैक्टेड फील कर रहे हैं।
ये electrons basically in metal ions के बच्चों की तरह हैं कि इनमें एनर्जी तो बहुत है, मतलब ये कहीं ना कहीं तो घूमते रहते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन से कहीं ना कहीं मेटल आयंस फिक्स रहते हैं। जैसे कि एक पार्टी में पेरेंट्स अपने एक ही जगह पे खाना खाते रहते हैं, लेकिन बच्चे कैसे मूव करते रहते हैं, हर तरफ मूव करते रहते हैं। तो उसी तरह से बच्चों ये free electrons although overall free है, लेकिन loosely bound to the metal ion है। हमने क्या बोला इनको, they are loosely bound to the central metal, metal ion. तो उस केस में इनको बाहर निकालने के लिए एक एनर्जी आपको देना पड़ेगा, right. What is that minimum energy जो कि यहाँ पे लगेगा? That minimum energy required is work function. तो ये वर्क फंक्शन को देखना हम फाइव सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं, and this is the minimum energy required by an electron to escape from the metal surface. तो मेटल की सरफेस से एस्केप करना है, मिनिमम एक एनर्जी आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। और ये एनर्जी डिपेंड करती है क्या मेटल का नेचर है, क्या मेटल का सरफेस का स्ट्रक्चर है, मतलब कि सोनली मेटल किस तरह का है यहाँ पे, उस पर डिपेंड करती है। तो बच्चों यहाँ पे अलग-अलग मेटल्स के लिए, एल्यूमिनियम के लिए, आयरन के लिए, कॉपर के लिए, सब के लिए अलग-अलग वैल्यूज होगा इस वर्क फंक्शन का। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे आपको एक प्लेटिनम जो कि काफ़ी हार्ड सब्सटेंस होता है, प्लेटिनम मेटल काफ़ी टफनेस रखता है, तो देखना उसके लिए एक 5.65 इलेक्ट्रोवोल्ट्स में ये एग्जाम्पल के तौर पे एनर्जी वर्क फंक्शन को मैंने यहाँ पे बताया है। और उसी तरह से सीजियम, बच्चों caesium is a very, uh, simple to work with, है ना। सीजियम मेटल क्या होता है, uh, बहुत ही बड़ा उसका स्ट्रक्चर होता है, उसके जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और लूजली बाउंड होते हैं, तो उस केस में उससे इलेक्ट्रॉन्स निकाल लेना बेहद आसान है। तो 2.14 इलेक्ट्रोवोल्ट उसके लिए वैल्यू होती है। और इस तरह से हर एक मेटल की वैल्यू आपको मोस्टली क्वेश्चंस में दी रहेगी। वर्क फंक्शन की वैल्यू अगर दी नहीं है तो वही क्वेश्चन में निकालनी रहेगी, बट इस तरह से आप एक आइडिया ले सकते हो कि एक मिनिमम एनर्जी आपको यहाँ पे देना पड़ेगा ना। एक इलेक्ट्रोवोल्ट क्या होता है ये भी कन्वर्जन ध्यान में रखें। एक इलेक्ट्रॉन का जो चार्ज होता है 1.6 point six into ten to power minus nineteen, तो एक इलेक्ट्रोवोल्ट एनर्जी की यूनिट है, तो उसकी यूनिट्स जूल हो जाएगी। तो इस तरह से बच्चों इतनी एनर्जी आपको एटलीस्ट देनी पड़ेगी। And when the light falling on the metal, जब लाइट के पास इतनी एनर्जी है, जब उस लाइट जो कि फॉल कर रही है मेटल की सरफेस पे, उसके पास ये मिनिमम एनर्जी है, तब वो इन इलेक्ट्रॉन्स को बाहर निकाल पाएगी। तब वो वर्क फंक्शन के अलावा भी एक्स्ट्रा कुछ एनर्जी अगर रखता है लाइट, तब वो इलेक्ट्रॉन्स को बाहर निकाल पाएगी। And that is why we are saying बच्चों कि when a light of sufficiently high frequency, है ना, फ्रीक्वेंसी सफिशिएंटली हाई हो या वेवलेंथ सफिशिएंटली लो हो। यहाँ पे देखना एक और केस अपन बनाते हैं जहाँ पे लाइट की जो फ्रीक्वेंसी है वो अबव इट्स थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी है, frequency of the light F is greater than its threshold frequency F naught, उस केस में फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन हो जाएगा। उस केस में फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन हो जाएगा। इस केस में electrons are ejected on the right side, you देख रहे हो इलेक्ट्रॉन्स आर इजेक्टेड यहाँ पे, और जो इलेक्ट्रॉन्स इजेक्ट होते हैं उनको भी एक बहुत ही पर्टिकुलर नाम से अपन बुलाते हैं, those are called photo electrons ना। इस चीज को भी नोट डाउन कर लें। Electrons which are emitted are known as photoelectrons and the phenomenon is called the photoelectric effect. ठीक है, इस पूरे प्रोसेस को ही अपन photoelectric effect कहते हैं। तो यहाँ पे दो केसेस हमने डिस्कस करे। हमने यहाँ पे ये दूसरा केस डिस्कस किया है जहाँ पे frequency is greater than F naught है। एक और केस हमने जो डिस्कस किया था वहाँ पे frequency less than F naught है, मतलब नो फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन है ना जी, no electrons are emitted if frequency is less than F naught and if frequency is greater than F naught तो photoelectric emission होता है। तो एक बार के लिए इन चीज़ों को लिख लें बेटा, और आपको कोई भी दिक्कत है तो मुझे जल्दी से लाइव चैट में बताएं। Alright, all good, all clear. Photoelectric effect का बेसिक आइडिया आ गया। यहाँ पे आपको एनर्जी की हम बात करें कि फ्रीक्वेंसी अगर होगी इनफ तो एनर्जी इनफ होगी लाइट के अंदर, और लाइट की वो एनर्जी सफिशिएंट है कि इलेक्ट्रॉन बाहर आ जाए, इलेक्ट्रॉन मेटल की सरफेस से बाहर आ जाए, तो उतना मिनिमम एनर्जी आपको यहाँ पे देना ही पड़ेगा, वरना क्या होगा, the outcome will be no photoelectric emission if the energy is less. Okay, तो ये आपका एक photoelectric effect का आइडिया अगर हो गया है तो बच्चों यही जो एक्सपेरिमेंट्स हमने करे है ना, हमने नहीं किया, मतलब बहुत सारे लोगों ने इनफैक्ट photoelectric effect के एमिशंस उस समय किए थे in the beginning of your twentieth century, 1901, 1905, इनके आसपास बहुत सारे ऐसे एक्सपेरिमेंट्स हुए इस photoelectric effect की तरह, जिसमें ये प्रमाण मिला बच्चों हमको कि लाइट जो है it is actually made up of particles, है ना। ये जो आपका पूरा प्रोसेस है, हमने याद करो शुरू में बोला कि एक तो वेव नेचर बोलता है और photoelectric effect particle nature बोलता है। तो यहाँ पे ये चीज़ समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि कैसे photoelectric effect असल में पार्टिकल नेचर शो करता है। You have to really understand at this point. In fact पहले लेक्चर में अगर आप photoelectric effect आपने केमिस्ट्री में भी पढ़ा होगा, चलो I will ask you this question कि क्या आपको मालूम है why photoelectric effect is representing particle nature of light, why photoelectric effect is a proof of particle nature of light and not wave nature of light. तो इस पॉइंट पे आपको ये समझना बहुत ज़रूरी है कि क्यों photoelectric effect का ये पार्टिकल नेचर का प्रूफ बनता है। तो ये एक्सपेरिमेंट देखना क्या हो रहा है, आपने बहुत सारे ऐसे लाइट को, अलग-अलग लाइट को, कभी रेड को, कभी ग्रीन को, कभी येलो और वॉयलेट लाइट को, सपोज इंफ्रारेड और अल्ट्रा वायलेट लाइट भी यूज़ करके आपने ये देखा कि इलेक्ट्रॉन्स एमिट हो रहे हैं और इलेक्ट्रॉन्स की अलग-अलग एनर्जी हो रही है। जब वो इलेक्ट्रॉन्स एमिट हो रहे हैं तो यहाँ पे आपकी इन फोटो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉन्स की काइनेटिक एनर्जी भी अलग-अलग आ रही है, राइट। तो ये हमको अल्टीमेटली मालूम चला कि लाइट जो है वो पार्टिकल्स से बनी हुई है, मतलब लाइट भी यहाँ पे is considered to be made up of certain special kind of particles, not the particles you and I know of. अभी तक जो हमने पार्टिकल की अंडरस्टैंडिंग ली है वो कितनी ली है, या तो कोई एटम होगा, मॉलिक्यूल होगा, या फिर बहुत छोटे लेवल पे सब एटॉमिक लेवल पे आपको यहाँ पे प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन की बात कर रही हैं, बट उससे भी बच्चों अलग टाइप के, स्पेशल टाइप के particles which are rather quanta. Quanta क्या होता है कि भाई यहाँ पे एनर्जी के पैकेट्स की हम बात कर रहे हैं, है ना, एनर्जी के एक स्पेशल टाइप के पैकेट की बात कर रहे हैं और उसी को अल्टीमेटली नाम दिया गया फोटॉन्स की यहाँ पे हम बात कर रहे हैं। तो light is actually made up of these photons, light is made up of these packets of energy. एक फोटॉन को आप एक एनर्जी के पैकेट की तरह समझ सकते हैं। यहाँ देखना, ये जो आपका एक एनर्जी का पैकेट आके अगर एक इलेक्ट्रॉन में एब्जॉर्ब हो जाता है और उस इलेक्ट्रॉन में इनफ एनर्जी आ जाती है कि वो मेटल की सरफेस को एस्केप कर पाता है, तो यही पूरा photoelectric effect का बेसिस है कि यहाँ पे लाइट जो है can be considered to be made up of photons. और यही फोटॉन्स को इनफैक्ट हमें थोड़ा डिटेल में इस सीरीज में शुरुआत में स्पेशली इन लेक्चर्स में समझना है। तो let's consider some properties of these so called packets of energy, so called quanta, है ना। यहाँ से इनफैक्ट क्वांटम फिजिक्स की भी एक तरह से शुरुआत हुई, क्योंकि यहाँ पे अगर लाइट भी चंक्स में बटी हुई है, लाइट भी अगर छोटी-छोटी एनर्जी के पैकेट्स में बटी हुई है। पहले तो सोचा जाता था कि लाइट कैसी है कि भाई आपको एक कंटिन्यूस स्ट्रीम ऑफ एनर्जी है, जैसे नदी से पानी आता रहता है ना, कंटिन्यूसली आता रहता है, या फिर किसी नल को आपने खोला है कंटिन्यूसली पानी आता रहता है। लेकिन जस्ट थिंक, अपना पर्सपेक्टिव इस तरह से चेंज करो कि आपको जो नल से पानी आ रहा है वो एक ही बूंद एक टाइम पे अवेलेबल है ना, एक एक बूंद ही आपको आ रहा है, और वो बहुत सारी बूंदें जब मिल जाती, बहुत सारी लिटरली मिलियंस ऑफ जब वो बूंदें मिल जाती तो आपको एक कंटिन्यूस फ्लो लगता है, but on a very small level, एक बार में एक ही पैकेट ऐसा एनर्जी का अवेलेबल है। तो ये एक रेवोल्यूशनरी पर्सपेक्टिव था लाइट को ही समझने का। इतने सालों से, मतलब न्यूटन के एरा से हम लाइट को ही समझने की कोशिश कर रहे हैं, पिछले तीन सौ, साढ़े तीन सौ, चार सौ साल हो गए हैं कि हम लाइट के ही नेचर को समझने के लिए इतना स्ट्रगल कर रहे हैं। अ, आजकल जैसे एक पर्सपेक्टिव बन गया है कि साइंस तो बहुत एडवांस हो गई है, टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा हो गई है कि भाई हम कोप अप नहीं कर पा रहे हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ जाएगा, it will take over the world, ये सारी बातें करते हैं। On the other hand if I tell you the most basic phenomenons जो कि न्यूटन के टाइम पे ही डिस्कवर हो गए थे, जैसे कि ग्रेविटी, जैसे कि लाइट का नेचर, यही अगर पूरे अच्छे से नहीं समझ पाए हम अभी तक, then there is actually lots of ground to be covered. You all are, uh, you know somebody जो कि आप फ्यूचर में जाके इन चीज़ों पे रिसर्च कर सकते हैं, इन चीज़ों पे पेपर लिख सकते हैं और हु नोज एक दिन नोबेल पुरस्कार भी जीत सकते हैं। तो बच्चों बहुत सारी चीज़ें करने को लाइफ में, get motivated, get inspired by each and everything that is already there in your syllabus, and future में ज़रूर देखेंगे हम, देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पे फिलहाल फोटोन की एक अंडरस्टैंडिंग हमें ज़रूर मालूम चली है। तो इन फोटॉन्स की कुछ प्रॉपर्टीज़ को डिस्कस कर रहे हैं हम। देखना, पहली प्रॉपर्टी इन फोटॉन्स की, that they always travel, they always travel at the speed c is equal to 299792। ये जो आपका नंबर है ये आपको three into ten to the power eight इस तरह से बताया जाता है कई बार, three into ten to the power eight metre per second light का स्पीड है। But what if I tell you कि वैक्यूम में तो ये लाइट का स्पीड है, बट किसी भी फ्रेम में, है ना, आप यहाँ पे काइनेमेटिक्स में जैसे किसी भी फ्रेम में बैठ जाएंगे, ऑलरेडी मूविंग फ्रेम में भी बैठ जाएगा, तब भी फोटॉन की स्पीड अगर यही होती है, if it is able to cover 7.5 orbits of the earth in 1 second surface to surface, equator पे अगर एक फोटॉन को छोड़ दें तो वो एक सेकेंड में 7.5 ऑर्बिट्स लगा लेगा, इतना फास्ट है। तो बच्चों this is in fact true for any frame of reference, as, as long as you are in vacuum. आप किसी भी फोटॉन को देखेंगे, चाहे वो अर्थ पे देख रहे हैं, चाहे वो ऑलरेडी एक बहुत, ए, फास्ट जा रही स्पेसशिप में देखेंगे, या फिर आप किसी भी, अ, स्टेट में बैठ के देखेंगे, तो आपको यहाँ पे क्या मिलेगा कि किसी भी स्टेट में, अ, लाइट के फोटॉन की स्पीड होगी 299792485 या फिर three into ten to the power eight meters per second. So this is something which is very fascinating. This fact in fact is the responsible कि थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी का कंसेप्ट कैसे आया। Mind you, theory of relativity is still a theory, है ना, to be proven, uh, with so many experiments still. तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि, uh, आपको फोटॉन के बारे में भी दुर्लभ लगेंगी कि फोटॉन्स की कुछ प्रॉपर्टी हम डिस्कस करें, फोटॉन्स की प्रॉपर्टीज़ को लिख ज़रूर लेना। Once we understand photons a bit, then only we can understand photoelectric effect. तो प्रॉपर्टी नंबर 1 से प्रॉपर्टी नंबर 2 पे आते हैं। प्रॉपर्टी नंबर 1 अगर आपने लिखा है तो लिख लेना एक बार इसको। <clears throat> क्या है property number 1? They will always travel with this speed 3 into ten to the power eight meter per second. All right, तो ये अगर उनकी स्पीड है, ये सबसे नोन फैक्ट है, I think सभी को पता होगा। Then let's come to some more properties that mass of photon is not defined as such, है ना। हम जैसे मैकेनिक्स में हर एक पार्टिकल का मास डिफाइन कर सकते हैं, इनफैक्ट छोटे से छोटे इलेक्ट्रॉन का भी हमने मास 9.1 into ten to the power minus thirty one define कर रखा है, लेकिन इस केस में, फोटॉन के केस में mass of the photon is not defined. जैसे मैकेनिक्स में तो हर चीज़ का मास देखते हैं, बट यहाँ पे आप लोग इसको डिफाइन नहीं करोगे। Rather what we can say is that rest mass of a photon is zero, है ना। रेस्ट मास एक नया इस तरह का टर्म निकालते हैं हम, ऑल्दो फोटॉन कभी भी रेस्ट पे नहीं होता है, एक तरह से ये आयरनी है, बट अगर फोटॉन रेस्ट पे होता, if rest mass of a photon is considered then it has to be zero. क्योंकि बच्चों यहाँ पे फोटॉन की एनालॉजी, फोटॉन की अंडरस्टैंडिंग आप एक एनर्जी पैकेट के रूप में ले रहे हैं ना। You are thinking of this photon as a packet of energy, not as a particle, है ना। जब आपका वो फोटॉन एक पार्टिकल है ही नहीं, मतलब एक अलग चीज़ आप समझ रहे हो, एक नया पर्सपेक्टिव हम एक तरह से ले रहे हैं कि आप आमतौर पे आपके जो न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, अ, और इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनका तो फिर भी मास होता है, यहाँ पे इसका मास ही नहीं है, इसकी स्पीड हमेशा सी रहती है। On the other hand photons के लिए अगर हम, अ, डिफाइन करें चार्ज होता है क्या, तो दिया इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल, फोटॉन्स का कोई, अ, चार्ज नहीं होता है एंड हेंस इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है, इसीलिए they are not affected by electric as well as magnetic fields. तो इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड से फोटॉन्स अफेक्ट नहीं होते हैं, उनकी वजह से वो अपना डायरेक्शन चेंज नहीं करते हैं, ये भी हमें पता है। And we also know that photon and particles का जब भी इंटरेक्शन होता है, एक फोटॉन जब मेटल के अंदर रखे हुए इलेक्ट्रॉन पे पड़ता है तो उनके जो, अ, कोलिजन्स होते हैं they are also perfectly elastic in nature, perfectly elastic collisions होते हैं। इनफैक्ट इस चीज़ को हम पढ़ते भी हैं, इन्हीं टाइप के क्वेश्चंस हम JEE में करते भी हैं कि जब फोटॉन आया एक पर्टिकुलर मोमेंटम से तो एक पार्टिकल में एब्जॉर्ब हो गया तो वो मोमेंटम कंजर्व रहेगा। जो चीज़ें हम परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन्स के लिए लगाते थे, एनर्जी का भी कंजर्वेशन वहाँ पे हम लगाएंगे। तो ये सारी चीज़ें हम ऑब्वियसली Modern Physics में पढ़ेंगे डिटेल में। एटॉमिक फिजिक्स का लास्ट लेक्चर ज़रूर देखना, आपको बहुत मज़ा आ जाएगा। उस तरह के क्वेश्चन JEE एडवांस लेवल में बनते हैं। And let's come to fifth and the most important property of a photon, कि अगर हम यहाँ पे फोटॉन के मोमेंटम और एनर्जी की बात कर ही रहे हैं तो एनर्जी का फॉर्मूला फोटॉन के लिए क्या होता है, तो इसको तो ज़रूर लिख लें आप लोग। ईच फोटॉन जिसकी फ्रीक्वेंसी न्यू है, जिसकी फ्रीक्वेंसी देखना यहाँ पे किस सिंबल से हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो ये फ्रीक्वेंसी को रिप्रेजेंट करने का अब से हमारा सिंबल होगा nu. This is a Greek alphabet, pronounce आप इसको न्यू करते हो, ऑलरेडी इसको आपने यूज़ किया होगा, जैसे कि बहुत सारे टॉपिक्स में ऑलरेडी फ्रीक्वेंसी को हम न्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, कई बार एफ से भी करते हैं, बट मोस्टली अब हम न्यू से रिप्रेजेंट करेंगे। तो फ्रीक्वेंसी को हम न्यू से, ये वी बनाया आपने थोड़ा सा अलग बनाया, लेकिन तो H into nu energy of a photon हो जाएगी। H into nu is the energy of the photon and at the same time frequency और वेवलेंथ का जो रिलेशन था, जो अभी हमने थोड़ी देर पहले एक वेव वेलोसिटी के लिए और एनी वेव जिसकी स्पीड देखना है यहाँ पे v is equal to lambda into F लिखा था, ठीक है। ये फॉर्मूला क्या है, वेव की स्पीड का फॉर्मूला है। Lambda is the wavelength, F is the frequency. तो वेवलेंथ मीटर में, फ्रीक्वेंसी पर सेकंड में, मीटर पर सेकंड में ये एक फॉर्मूला आपको वेव की वेलोसिटी का बनता है। यहाँ पे हम वेव किसकी बात कर रहे हैं, लाइट वेव की बात कर रहे हैं, जिसकी स्पीड क्या होती है सी, और जिसकी फ्रीक्वेंसी को आपसे हम क्या लिख रहे हैं न्यू, राइट। अगर आप इसमें करस्पॉन्डिंग न्यू की वैल्यू को सी बाय लैम्डा सब्स्टिट्यूट करेंगे तो यही फॉर्मूला बच्चों E is equal to H nu भी एच सी बाय लैम्डा लिखा जा सकता है। So again very important formula, and how you get from here to here in terms of frequency, in terms of lambda, ये भी आप लोग लिख लेना। Rather important formula, E is equal to H nu, हो सकता है आपने पढ़ा हो, equal to H C by lambda, हो सके आपने पढ़ा हो, स्पेशली नहीं पढ़ा है तो लिख जरूर लेना how this formula is there. Alright, apart from the photon की energy, you have one more expression for the momentum of photon. Photon की मोमेंटम मतलब जो लीनियर मोमेंटम होती है ना पार्टिकल्स की, P is equal to M into V। अब यहाँ पे मास तो होता नहीं है, तो यहाँ पे आपको एक अलग formula for linear momentum of a photon having lambda wavelength, देखना h by lambda. H तो आपका एक universal constant, I hope everybody knows h यार। यहाँ पे h को अपन डिफाइन भी कर देते हैं, h is the Planck's constant. You don't know then write h is the Planck's constant. और h की वैल्यू क्या हो जाएगी, 6.626 into ten to the power minus thirty four in its SI unit. तो आप लोग h की वैल्यू, h की नाम जानते हैं, तो h बाय लैम्डा आपके पास यहाँ पे एक p का फॉर्मूला बन जाता है, ठीक है। और देखना ये भी आप E बाई C की टर्म्स में लिख सकते हैं। ये जो आपने लास्ट में एक conversion between P and E भी देखना है, तो देखना ये कि आप कैसे डिराइव कर सकते हो, how you can use the above formula E is equal to H C by lambda and write E by C is equal to H by lambda. तो P is equal to E by C भी लिखा जा सकता है, है ना। Linear momentum is energy by speed, dimensionally भी मैच कर रहा है कि नहीं सोच लो। Linear momentum is energy by speed, dimensionally भी मैच कर रहा है कि नहीं सोच लो, yes. And at the same time आपको यही चीज़ ऐसे भी लिख लेनी चाहिए that your E energy can also be written as P into C, ठीक है। तो छोटे छोटे दो तीन फॉर्मूले आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहे हैं, you should write each and every one of them, है ना, on a fresh, fresh piece of page. अगर आपको यहाँ पे एक पेज पे ही नहीं आ रहा है तो नए पेज पे ज़रूर लिखना, टोटली वर्थ इट होगा। और यहाँ पे अपन ने लिखा हुआ है H is the Planck's constant, H is six point six two six into ten to power minus thirty four joule second में इसकी यूनिट है। और इस तरह से आप लोग एच को भी इलेक्ट्रोवोल्ट में भी लिख सकते हो, है ना। Have you written, have you seen this? H को आप इलेक्ट्रोवोल्ट में, क्योंकि जूल में और इलेक्ट्रोवोल्ट में दोनों में एनर्जी को हम बता सकते हैं। स्पेशली Modern Physics में हम इलेक्ट्रोवोल्ट्स में एनर्जी की बात करेंगे, तो ये और ये कन्वर्जेंस को भी दिमाग में हम रखेंगे। कैसे निकालते हैं conversion? One joule is how many electrovolts? One joule is one point six zero two into ten to power minus nineteen, जितना एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज होता है ना। इलेक्ट्रोवोल्ट का मतलब क्या होता है? अगेन ये चीज़ें हमने थोड़ी बहुत इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में ऑलरेडी पढ़ी हुई है, बट फॉर द न्यू जनता कि वन इलेक्ट्रोवोल्ट का मतलब है कि एक इलेक्ट्रॉन को एक वोल्ट के पोटेंशियल डिफरेंस से आप लेके जा रहे हो, एक इलेक्ट्रॉन को जिसका चार्ज ई है, है ना, क्यू डेल्टा वी एक वोल्ट के पोटेंशियल डिफरेंस से लेके जा रहे हो, तो उसकी कितनी एनर्जी हो जाएगी, उसकी कितनी इनफैक्ट काइनेटिक एनर्जी हो जाती है, दैट इज वन इलेक्ट्रोवोल्ट, है ना।
1 electrovolt. Alright, तो बच्चों यहाँ पे दो फॉर्मूले आपको डेफिनेटली दिमाग में रखने हैं, E is equal to H nu and P is equal to H by lambda, ठीक है। अब उनके बीच में छोटे मोटे conversion, for example P is equal to H by C, आप डायमेंशनल एनालिसिस से याद रख सकते हैं कि linear momentum energy by speed से आएगा या फिर एनर्जी की value linear momentum into speed से आ जाएगी, ठीक है। तो ये आपके फोटॉन से रिलेटेड दो फॉर्मूले, one for energy and one for linear momentum अगर हमने लिखे हैं। एक बार कुछ छोटे छोटे क्वेश्चंस करते हैं, understand how much of this you are already understanding. Question number 1 आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, एक बार समझते हैं कि यहाँ पे कितने बच्चे हैं जो कि इसको सही आंसर कर पाएंगे। Go through the question, try to answer in the live chat. कौन सा बुक फिजिक्स में सॉल्व करे, अगर so far you have really not decided on any book, जैसे अपने यहाँ पे ये जो लेक्चर्स हैं वो सेल्फ सफिशिएंट है लेक्चर्स, तो लेक्चर्स के बीच में हम क्वेश्चन करते हैं और हम इस चैनल पे D P P, J P P, P Y Q sessions कर ही रहे हैं बच्चों, उनको साथ में करते रहे। प्लीज़ ऐसा मत करना कि सारे लेक्चर्स आप एक साथ देख लो, उसके बाद छः महीने बाद क्वेश्चंस लगा रहे हो, it will all go to waste, lecture देखना भी वेस्ट हो जाएगा। लेक्चर दो तीन लेक्चर देखो, फिर प्रैक्टिस सेशंस करो अपने। तो यहाँ पे जो ऑलरेडी हो रहे हैं उसके अलावा आपको बहुत सारे जो मॉड्यूल्स और मटेरियल्स बुक्स ऑलरेडी अवेलेबल है उन्हीं को यूज़ करो। देखो ऑलरेडी घर में जो चीज़ है उसको यूज़ करना। I will not, you know, मैं नहीं बोलूँगा कि आप लोग कोई नई किताब नई किसी बुक में इन्वेस्ट करें, बट अगर कुछ भी नहीं है, if you have nothing literally, then T R S हमने एक बुक लॉन्च कर रखी है, अपने स्टूडेंट्स ने ऑलरेडी बहुत सारे स्टूडेंट्स ने बाय कर ली है, एंड it is something जो कि आपको कम क्वेश्चंस में जेई एडवांस नहीं ओलंपियाड लेवल तक की भी अंडरस्टैंडिंग देगा। तो ये सारी चीज़ें करो, उसके बाद बस एक सोर्स कोई भी 100% कंप्लीट करो। I will suggest T R S which is one thing जो कि आप गारंटीड है 100% सॉल्व करोगे, और उसमें क्वेश्चंस भी लिमिटेड हर चैप्टर, 100% सॉल्व करना पॉसिबल भी है। It's not like millions and millions of questions. बच्चा एक क्वेश्चन से स्टार्ट करता है और फिर अंत तक आने में शायद उसको 3-4 साल लग जाए, 3-4 साल का ड्रॉप लग जाएगा। But limited question, but each question is of such importance कि JEE Main नहीं, जेई एडवांस नहीं, इनफैक्ट अगर आप फ्यूचर में ओलंपियाड के लिए एस्पायर भी करेंगे तो भी आपको हेल्प करेगा। Anyway let's come back to this question बच्चों। P and E are both what, linear momentum and energy, ठीक है। तो आपका इनका formula in terms of lambda क्या है, P is equal to H by lambda, ठीक है बेटा, and E is equal to H nu भी लिख सकते हैं, न्यू को हमने सी बाय लैम्डा भी लिखा था, ठीक है। तो ये दो फॉर्मूले आपके दिमाग में अच्छे से क्लियर होने चाहिए इस पॉइंट पे। नहीं है तो कोई बात नहीं, लिख लेना इन चीज़ को, एक दो बार अपन और क्वेश्चंस में लगाएंगे तो हो जाएगा आपके दिमाग में। तो क्या दोनों पी और ई इंक्रीज कर जाएंगे if your lambda is decreased. Question में क्या दिया है, वेवलेंथ की वैल्यू डिक्रीज कर रहे हैं, वेवलेंथ की वैल्यू डिक्रीज करेंगे तो पी भी इंक्रीज करेगा इनवर्स प्रोपोर्शनैलिटी एंड ई भी इंक्रीज करेगा इनवर्स प्रोपोर्शनैलिटी। ए आप सभी ने लिखा, very nice, very good. I think A सभी लोगों ने यहाँ पे लिख दिया होगा। क्वेश्चन नंबर टू पे आ जाए, क्वेश्चन नंबर टू पे आते हैं। देखो question number two is also asking you a very important conversion. आप खुद ही इसको डिराइव करेंगे, आपको याद भी रहेगा। Go through question number two. सुनो, जो भी जनरल क्वेरीज आप यहाँ पे स्पैम करते रहते हो ना, एक रिक्वेस्ट है, एक दिन हफ्ते में सक्सेस मंत्रा के लिए हम मिलते हैं, ठीक है। बीच में ट्वेंटी वन एस्पिरेंट्स को थोड़ी गाइडेंस देनी थी लास्ट मोमेंट पे, उनके लिए फॉर बीइंग देयर बहुत इंपॉर्टेंट था मेरे लिए। तो यस, उनका एक बार ग्रेजुएशन हो चुका है, उनको अपने बहुत अच्छे अच्छे ड्रीम कॉलेजेस मिल चुके हैं। तो आपको अब अगर कोई भी क्वेरी हो, जनरल क्वेरी हो, गाइडेंस की ज़रूरत हो, हर संडे हम सक्सेस मंत्रा करते हैं। हर संडे हम सक्सेस मंत्रा एक स्पेशल क्लास करते हैं। आप लास्ट वाली सक्सेस मंत्रा जो दो दिन पहले ही हमने करी, डिस्क्रिप्शन में मेरी प्रोफाइल के लिंक है, उस पर जाके देख सकते हो। बहुत सारी बातें हमने वहाँ पे अच्छी अच्छी करी। गाइडेंस के लिए, एक पॉजिटिव माइंडसेट के लिए वो हर हफ्ते एक घंटे डेढ़ घंटे के लिए मिलना अपना ज़रूरी हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे स्पैम मत करो, वो पॉइंट नहीं होगा, अभी हम पढ़ा रहे हैं तो शायद हो सके आपकी क्वेरी एड्रेस ही ना हो पाए। तो बच्चे यहाँ पे देखना, एक कन्वर्जन आपको निकालना है ऑफ वेवलेंथ, स्पेशली जब आप उसको नैनोमीटर में लोगे, एनर्जी ऑफ द फोटोन को इलेक्ट्रोवोल्ट में डिफाइन करने का। देखना यहाँ पे एनर्जी का क्या फॉर्मूला था, एच सी बाय लैम्डा, है ना, वेवलेंथ वाला फॉर्मूला, मतलब H C by lambda mostly यही यूज होता है वेवलेंथ के टर्म्स में। अब यहाँ पे एच की वैल्यू क्या है, six point six two six ten to the power minus thirty four joule second. C की वैल्यू क्या है, three into ten to the power eight, है ना बेटा। वेवलेंथ को मैं चाह रहा हूँ कि हम नैनोमीटर्स में लें, ठीक है, तो वो कन्वर्जेंस, और एनर्जी को भी मैं चाह रहा हूँ कि इलेक्ट्रोवोल्ट्स में लें, तो वो कन्वर्जन आप कैसे करोगे, डिवाइडेड बाय इलेक्ट्रोवोल्ट, ठीक है, एंड वेवलेंथ को एक बार आप लैम्डा को एज इट इज ही रहने दें, तो ये जो आपका कन्वर्जन आ जाता है, दिस इज वन टू फोर टू, है ना, वैल्यूज कैलकुलेट करके देखना, आपको अगर one two four two by lambda in nanometre ये एक रिलेशन आया है, then you are absolutely right, है ना, क्योंकि अगर आपने केमिस्ट्री में, फिजिकल केमिस्ट्री में भी photoelectric effect पढ़ा है तो ये आपको तपाक से याद आ गया होगा। If not, do this calculation, one two four two electrovolt nanometre, है ना, ये इसकी यूनिट्स क्या हो जाएंगी, इलेक्ट्रोवोल्ट नैनोमीटर। आपको यहाँ पे जैसे कि वेवलेंथ की वैल्यू नैनोमीटर्स में फाइव हंड्रेड, मैं बोलता हूँ कि आपको क्वेश्चन में इसको कैसे अप्लाई करना है। Let's say lambda is equal to five hundred nanometre, आपको दे रखा है कि एक लाइट है जिसकी वेवलेंथ फाइव हंड्रेड नैनोमीटर है, तो उसकी करस्पॉन्डिंग एनर्जी कितनी होगी, उसके हर एक एनर्जी पैकेट की, हर एक फोटॉन की एनर्जी कितनी होगी, तो आप सिंपली लगा देंगे one two four two, uh, electrovolt nanometre divided by five hundred nanometre.
ठीक है, यहाँ पे आपको समझ में आ रहा है कि ये नैनोमीटर नैनोमीटर कैंसिल होके आपको जो वैल्यू आएगी वो इलेक्ट्रोवोल्ट में आएगी। ठीक है, तो एग्जैक्टली क्या आती है देख लेते हैं। This will be 24.84 electrovolt, है ना जी। तो जो भी आपका आंसर आएगा अल्टीमेटली एनर्जी का इलेक्ट्रोवोल्ट्स में आएगा, वही मोस्टली रिक्वायर्ड होता है पूरे Modern Physics में। एंड ये जो फॉर्मूला है ये नैनोमीटर्स की टर्म्स में है, वेवलेंथ को यहाँ पे आपको नैनोमीटर्स में लेना चाहिए, तब जाके आपका आंसर इलेक्ट्रोवोल्ट में आता है। एक और जो छोटा सा वेरिएशन होता है इसमें वो होता है इन टर्म्स ऑफ एंगस्ट्रॉम में 12420 इलेक्ट्रोवोल्ट एंगस्ट्रॉम आप लिख सकते हो जब वेवलेंथ की वैल्यू को आप एंगस्ट्रॉम में रख रहे हो। तो दोनों फॉर्मूले हम काफ़ी फ्रीक्वेंटली यूज़ करेंगे, दोनों को आप लिख ज़रूर लें। और आए कैसे हैं वो वैल्यू डाल के आए ये अपने को बता ही दिया। तो ये नैनोमीटर में एंड एंगस्ट्रॉम में क्या फ़र्क हो जाता है, 10 की एक पावर का फ़र्क है, nanometre is ten to the power minus nine, angstrom is ten to the power minus ten, उस वजह से वो एक 10 एक्स्ट्रा मल्टीप्लाई हो गया। 1240 भी लिखते हैं, अप्रॉक्सीमेट करेंगे बहुत सारे क्वेश्चन में तो हम 1240 भी लिखेंगे या 12400 भी लिखेंगे यहाँ पे, बट ठीक है थोड़ा सा प्रिसाइज रहने दो, हो सकता है किसी क्वेश्चन में ये प्रिसाइज वैल्यू भी यूज हो जाए। Question number 2 is clear with everyone, ठीक है। ये conversion of energy not in terms of joule, joule के टर्म्स में तो हम देखेंगे ही नहीं, हम देखेंगे बहुत सारे क्वेश्चन में इलेक्ट्रोवोल्ट में ही आपको एनर्जी लिखनी भी पड़ेगी आंसर में और पूछा भी वैसे ही होगा। यस, ये आपके दो फॉर्मूले बन जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 को भी एक बार पढ़ के समझ के देखो आंसर करें। Question number 3 is not asking you for any numerical calculations, but still question number 3 एक कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, है ना। तो इस तरह के कंसेप्चुअल क्वेश्चन JEE Main में ज़्यादा आते हैं। आप अगर अपने चैनल पे रेगुलर हैं आपको पता होगा हम हर एक JEE Main का पेपर का डिस्कशन सेम डे कर देते हैं और बहुत सारे क्वेश्चंस Modern Physics से आते हैं। If you are watching this series then do watch it till the end, वरना क्या होगा 2-3 लेक्चर में आप लोग को जो ज्ञान मिलेगा वो इनिशियल होगा, बट उसको सस्टेन करे लास्ट तक आपको JEE Main में अगेन सेइंग बहुत सारे क्वेश्चन, सर JEE Main में कितना वेटेज है Modern Physics का, लेट मी टेल यू 12 से 15% के बीच में Modern Physics JEE Main में आ रहा है। और आपको पता है कि ऐसे 3 टॉपिक अगर मिल जाए तो 30% तो आपको जेईई एडवांस में आईआईटी दिला देता है ना, आपको यहाँ पे 30%, 30, 30, 40% JEE Main में अच्छे एनआईटी दिला देता है। तो आपको क्या करना है, एटलीस्ट चंक बाय चंक, है ना, जैसे कि ऑप्टिक्स हो गया 10%, Modern Physics हो गया कुछ 12-13%, उतना ही वेटेज करीब अभी चल रहा है थर्मल फिजिक्स का, thermal physics, modern physics, optics ही देख ले कोई बच्चा, पूरा मैकेनिक्स, पूरा इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म छोड़ दिया तो भी JEE Main में एक रेस्पेक्टेबल कॉलेज आपको मिल सकता है। यस, आपको चंक बाय चंक इन वेटेजेस को कवर करना है। बच्चों ये क्वेश्चन थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा। Two photons are having equal wavelength then equal linear momentum, equal energy then equal linear momentum. Momentum क्या है, मोमेंटम का प्लूरल है ना, तो क्या दोनों की इक्वल वेवलेंथ होने पे, यानी कि लैम्डा 1 इक्वल टू लैम्डा 2 होने पे उसका P1 equal to P2 होगा बच्चों, क्योंकि P1 और P2 में h by lambda one, h by lambda two formula रख के P1 equal to P2 तो बोल सकते हैं, लेकिन A is a wrong answer, but your A if you have written is incorrect answer, क्योंकि लीनियर मोमेंटम बाय नेचर एक वेक्टर क्वांटिटी होता है और दो वेक्टर्स को आप इक्वेट कब कर पाओगे, when you know for sure कि उनके डायरेक्शन सेम हो। जब इन दोनों के डायरेक्शंस अलग-अलग हैं लेकिन लैम्डा सेम है, एक, एक ईस्ट की तरफ जा रहा है, एक नॉर्थ की तरफ जा रहा है फोटोन, लेकिन दोनों के लैम्डा सेम है, तो आपका ये ऑप्शन तो गलत हो जाएगा ना कि इक्वल वेवलेंथ है तो equal linear momentum. Linear momentum यहाँ पे एक वेक्टर क्वांटिटी है। और इसी तरह से इस तरह के क्वेश्चन कुछ कई बार खेल जाते हैं, खेला हो भी हो जाता है आपके साथ। आप लीनियर मोमेंटम अगर इक्वल दिए हैं तो डेफिनेटली वेवलेंथ इक्वल बोल सकते हैं। अगर आपको वेक्टोरियली दोनों इक्वल दिए हैं, मतलब डायरेक्शन भी सेम होगा और मैग्नीट्यूड तो सेम हो गई, तो आप डेफिनेटली ये बोल पाएंगे, but not vice versa, not the other way. Lambda equal दिए तो आप P one equal to P two vector form में नहीं बोल पाएंगे। D is the right answer of this question. आपको I hope ये चीज़ें समझ में आ रही कि यस, कई बार ये चीज़ें आपको एक चैप्टर के अलावा भी जो लीनियर मोमेंटम की प्रॉपर्टी है which is vector होता है वो भी समझ के आपको देनी है, राइट। तो ये आपको कुछ क्वेश्चन और मैं करवाऊंगा, don't worry, will do many many practice sessions, but let's right now move on to sixth property of photon. Photon की देखना ये कुछ प्रॉपर्टीज है जो कि आपको डेफिनेटली और हेल्प करेगी समझने में why photoelectric effect is a particle nature experiment. देखना यहाँ पे ये आपको दो डायग्राम दे रखे हैं, दोनों डायग्राम में क्या फ़र्क है कि फर्स्ट केस में आपको एक लो इंटेंसिटी का लाइट रिप्रेजेंट किया है, सेकंड केस में एक हाई इंटेंसिटी का लाइट रिप्रेजेंट किया है। दोनों लाइट्स हैं बट फर्स्ट केस और दोनों की वेवलेंथ भी सेम है ना। Think of this light one and light two having same wavelength, same wavelength होगी, इसका मतलब सेम इनकी फ्रीक्वेंसी भी होगी। तो अगर हमारे पास एक लाइट है जिसकी लेट्स से येलो लाइट यहाँ से निकल रही है, लेकिन इंटेंसिटी कम है, इंटेंसिटी कम होने का मतलब क्या है कि यहाँ पे नंबर ऑफ फोटॉन्स कम हो जाएंगे, और इंटेंसिटी अगर आपको बढ़ानी है, फॉर एग्जांपल आपको एक येलो लाइट ही चाहिए लेकिन ज़्यादा नंबर ऑफ फोटॉन्स चाहिए, आप वहाँ पे ज़्यादा इंटेंसिटी उससे गेन कर पाएंगे। तो इंटेंसिटी में दोनों डायग्राम्स में फ़र्क है। इंटेंसिटी का मतलब क्या होता है कि कितनी वॉट, कितनी पावर आ रही है per unit area per unit time. आपको जैसे इंटेंसिटी का ऑलरेडी वेव ऑप्टिक्स में एक आइडिया तो ज़रूर मिला होगा, but again for new kids power कितनी हो रही है per unit time per unit area, है ना भाई, कितना, uh, कितना पावर पर यूनिट एरिया हो रहा है, या पावर को भी हम लिख सकते हैं एनर्जी पर यूनिट टाइम।
है ना। तो just think about higher intensity का क्या मतलब होगा, हायर एनर्जी होगी पर यूनिट टाइम। तो जब आप, अ, वॉटेज की बात करते हैं, एक एलईडी बल्ब पे कोई वॉट है, पर्टिकुलर वॉटेज है, तो वो तो उसकी पावर हो जाती है energy per unit time, but वो पावर कितने एरिया से आ रही है, सपोज हम वो भी कैलकुलेट करें तो दैट बिकम्स इंटेंसिटी। तो हायर इंटेंसिटी का मतलब हो गई higher power, higher energy per unit time. But wavelength को सेम रख के हम हायर पावर कैसे जनरेट कर सकते हैं? By increasing number of photons. यहाँ पे नंबर ऑफ फोटॉन्स को अगर दोनों केस में हम कंपेयर करें, नंबर ऑफ फोटॉन्स बढ़ाने पे इंटेंसिटी बढ़ जाता है, ऑल्दो फ्रीक्वेंसी ऑल्दो वेवलेंथ सेम रहे तो भी। यही एक और आपको आइडिया यहाँ पे लेना है कि बाय इंक्रीजिंग, देखना साथ में इसको पढ़ना, by increasing the intensity of light for a given wavelength, है ना, वेवलेंथ को हम सेम रखते हैं, इंटेंसिटी जब आप बढ़ा देते हैं किसी लाइट की, इसका मतलब क्या है, there is only an increase in the number of photons per second. कितने फोटॉन्स यहाँ पे निकल रहे हैं, ज़्यादा निकल रहे हैं, यहाँ पे कम फोटॉन्स निकल रहे हैं। जब आप इंटेंसिटी बढ़ाना चाहते हैं by keeping same wavelength, then you have to increase the number of, only by increasing the number of photons ये अचीव किया जा सकता है। Crossing per unit area where each photon is having same energy. बच्चों देखना हर एक फोटॉन की भी यहाँ पे एनर्जी सेम है, यहाँ पे हर एक फोटॉन की भी दोनों साइड में एनर्जी सेम होगी क्योंकि वेवलेंथ सेम है, बट ज़्यादा फोटॉन्स का मतलब है ज़्यादा इंटेंसिटी। जिस पॉइंट पे आप ज़्यादा लाइट देख रहे हैं किसी रूम में ना, एक हो सकती है रेड लाइट है लेकिन थोड़ी सी दिख रही है, लेकिन एक है कि बहुत सारी red lights. What has change, wavelength is same, क्योंकि रेड के लिए वेवलेंथ क्या होती है 700 नैनोमीटर, लेकिन नंबर ऑफ फोटॉन्स वहाँ पे इंक्रीज हो गए। नंबर ऑफ फोटॉन्स इंक्रीज करने का इम्पैक्ट क्या है, डायरेक्टली इंटेंसिटी पे ये इम्पैक्ट होता है। तो कैसे ये एक अंडरस्टैंडिंग जो अभी हमने यहाँ पे ली, बहुत सारे क्वेश्चंस में आपको लेक्चर 2 में ज़्यादा समझ में आएगा, ऐसे क्वेश्चंस लेंगे, बहुत सारे क्वेश्चंस में हमको हेल्प करेगा। So this is one property of photon कि by increasing the intensity number of photons increase किए जा सकते हैं, वेवलेंथ को सेम रहा, रखा जा सकते हैं। और इसी से बच्चों आपको यहाँ पे ये चीज़ समझ में आ जाएगा कि कैसे जो photoelectric effect एक्सपेरिमेंट है वो पार्टिकल नेचर को प्रूव करता है। सपोज photoelectric effect को आप वेव नेचर से प्रूव करना चाहें, है ना, जैसे कई साइंटिस्ट ने जब photoelectric effect एक्सपेरिमेंट आया तो पता है कि photoelectric effect की आ, आ, जो नोबेल प्राइज़ मिली है वो अल्बर्ट आइंस्टाइन को मिली, ये बात आपको ज़रूर मालूम होगी आई एम श्योर। लेकिन photoelectric effect उन्होंने खुद ने कभी नहीं किया। ये जो एक्सपेरिमेंट है बहुत सारे साइंटिस्ट ने किया, लिनार्ड ने किया सबसे पहले, है ना, इस तरह से बहुत सारे साइंटिस्ट ने जब ये एक्सपेरिमेंट किया तो आइंस्टाइन ने उसको सबसे पहले एक्सप्लेन किया। He was the guy who could explain the experiment, उन्होंने खुद ने कभी एक्सपेरिमेंट नहीं किया। तो इसी एक्सप्लेनेशन की वजह से उन्हें नोबेल पुरस्कार मिला है। लेकिन उससे पहले कई लोगों ने इसको वेव नेचर से भी समझाने की कोशिश की। तो उन्होंने क्या बोला देखना, स्पेशली मैक्सवेल, मैक्सवेल का वेव थ्योरी था खुद का, उन्होंने बोला कि ये वेव की इंटेंसिटी जब आप बढ़ाते जाते हो ना, एक वेव आपने सपोज मेटल की सरफेस पे लगाई है, This is your metal surface, और आप यहाँ पे वेव को एक इनपुट में दे रहे हो, है ना। तो लाइट को अगर अपन वेव नेचर कंसिडर करके इसकी इंटेंसिटी बढ़ा दें, वेवलेंथ सेम रखते हैं, एक काम करते हैं ग्रीन का ग्रीन ही रहने देते हैं, वेवलेंथ को कांस्टेंट रखते हैं, लेकिन इसकी इंटेंसिटी धीरे धीरे बढ़ाते रहते हैं। इंटेंसिटी अगर हम बढ़ा रहे हैं, इसका क्या मतलब है, हम यहाँ पे नम है ना जितने भी हो सकते हैं नंबर ऑफ फोटॉन्स है उनको बढ़ा रहे हैं, है ना। बट उस समय तो फोटॉन का कंसेप्ट उनको पता ही नहीं था। तो what they thought was कि धीरे धीरे अगर अपन वेव की इंटेंसिटी को बढ़ाएंगे तो एक पॉइंट पे इतनी इनफ एनर्जी एक्यूमुलेट हो जाएगी कि ये मेटल सरफेस गर्म हो जाएगी और इससे इलेक्ट्रॉन्स क्या है निकल पाएंगे। You understand? जैसे माइक्रोवेव ओवन काम करता है ना कि भाई वेव उसके अंदर भी होती है और धीरे धीरे क्या होगा over a period of time, है ना, यहाँ पे टाइम भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि अगर हमने या तो इंटेंसिटी को बढ़ाया या इंटेंसिटी को सेम रख के टाइम को बढ़ाया, दोनों ही केस में, दोनों ही सिचुएशंस में what you should see is that electrons are emitted, है ना। What you should see is electrons are emitted. लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये हुई कि इलेक्ट्रॉन्स निकले ही नहीं। आपने चाहे टाइम बहुत दो घंटे तीन घंटे के लिए सेम लाइट छोटी सी इंटेंसिटी से चमका दिया या फिर उसी लाइट की इंटेंसिटी को बढ़ा दिया, हज़ार गुना दस हज़ार गुना बढ़ा दिया, फिर भी देखा है एक इलेक्ट्रॉन भी नहीं निकला। इसका मतलब यहाँ पे वेव थ्योरी के एक्सप्लेनेशन में कोई दिक्कत है, यहाँ पे लाइट की वेव नेचर तो वर्क ही नहीं कर रही है। You understand my point? तो going by the wave theory, अगर वेव थ्योरी को सच मान ले, increasing of the intensity would mean transfer of more energy to each of the electrons. In fact अगर यहाँ पे कोई इलेक्ट्रॉन सपोज एस्केप भी किया, सपोज एक पर्टिकुलर वेवलेंथ आपने हिट कर ली, इलेक्ट्रॉन एस, एक एस्केप भी किया, एक फोटो इलेक्ट्रॉन निकला सपोज यहाँ पे, और वो फोटो इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी की भी अगर हम बात कर रहे हैं, आपको क्या अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि इंटेंसिटी बढ़ाने पे उसकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, है ना। इंटेंसिटी बढ़ाने पे उस इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी भी बढ़नी चाहिए। But what if I tell you कि काइनेटिक एनर्जी भी बढ़ी नहीं, आपने चाहे इंटेंसिटी कितनी ही हज़ार गुना लाख गुना कर ली, लेकिन इलेक्ट्रॉन जो निकल रहे हैं उनकी काइनेटिक एनर्जी भी उतनी की उतनी ही रही। ऊपर से आपने बहुत घंटों के लिए इस लाइट को चमका दिया, तब भी कोई इलेक्ट्रॉन पहले भी नहीं निकल रहे थे, अभी भी नहीं निकल रहे। इसका मतलब इंटेंसिटी पे तो डिपेंड नहीं कर रहा है, photoelectric emission depends on frequency, है ना। ये एक बड़ा एक चमत्कार था। तो यहाँ पे एक्चुअल ऑब्जर्वेशंस में यही हुआ बच्चों, एक्चुअल ऑब्जर्वेशन जो थी वो मैक्सवेल की वेव थ्योरी के विपरीत थी। मैक्सवेल की वेव थ्योरी क्या कह रही, it suggests that electrons kinetic energy would be proportional to the intensity. जो मैंने यहाँ पे बोला ना आपको, काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी अगर इंटेंसिटी को बढ़ा देंगे, ऐसा लेकिन हुआ नहीं। ऑन the contrary क्या हुआ, on the contrary in reality ऐसा हुआ कि emission of electron is an immediate effect. Very important point again. यहाँ पे टाइम कोई फैक्टर नहीं होता है।
आपने एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी की सही फ्रीक्वेंसी की लाइट चमका दी, चाहे छोटी सी लाइट चमकाई, चाहे उसकी बहुत कम इंटेंसिटी थी, लेकिन तब भी एकदम से इलेक्ट्रॉन्स का एमिशन हो जाता है। एकदम से एमिशन होना यानी कि emission of electrons is immediate and kinetic energy rather depends on frequency. Kinetic energy depend करता है फ्रीक्वेंसी पे, नॉट ऑन इंटेंसिटी। बात समझ में आ रही? इंटेंसिटी पे डिपेंड नहीं कर रहा है, फ्रीक्वेंसी पे या वेवलेंथ पे डिपेंड कर रहा है। और ये चीज़ मैंने यहाँ पे यस लिखी भी है। तो यस बच्चों, आपको ये अंडरस्टैंडिंग लेनी है। एक्चुअल ऑब्जर्वेशन में हम यही देखेंगे कि जो एमिशन हो रहा है लाइट गिरते से ही इमीडिएट एमिशन हो रहा है, इलेक्ट्रॉन्स का एमिशन भी over a period of time होना चाहिए अगर हम वेव थ्योरी मान लें। लेकिन वेव थ्योरी तो यहाँ पे गलत है, ये तो पार्टिकल नेचर का प्रूफ है। तो यहीं से बच्चों आपको not only that the emission is happening only when incident frequency is above a certain minimum frequency. Threshold frequency का अपन ने कंसेप्ट देखा कि फ्रीक्वेंसी जो होगी यहाँ पे एफ नॉट से बड़ी होनी चाहिए तभी होगी, एफ नॉट से कम होगा चाहे कितनी भी इंटेंसिटी बढ़ा दो, चाहे कितने भी घंटों के लिए लगा दो वो लाइट, एक भी इलेक्ट्रॉन एमिट नहीं होगा। जब होना होगा तब इमीडिएट होगा, ऐसा भी नहीं है कि उसको एक दो मिनट रखना पड़ेगा, तुरंत एकदम से इमीडिएटली फोटो इलेक्ट्रॉन एमिट होता है। तो इस अंडरस्टैंडिंग की वजह से अल्टीमेटली हमें ये पता चलता है कि photoelectric effect particle nature को बयान करता है। तो यस बच्चों, hence the photoelectric effect is validating, is proving the particle nature of light where the increasing of frequency and not intensity is resulting into photoelectric emission. दोनों केसेस हमने पहले भी देखे थे, फिर से देख रहे हैं कि केस नंबर वन में if you have a photon beam of below the threshold frequency, below का क्या मतलब है, इसकी फ्रीक्वेंसी एक पर्टिकुलर थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी बोल रहे हैं अपन उसे ना। थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी का क्या मतलब है, एक मिनिमम पॉसिबल फ्रीक्वेंसी तो होनी चाहिए, उससे कम है तो नहीं निकलेगा, चाहे कितने भी इंटेंसिटी बढ़ा दो, चाहे कितनी भी इंटेंसिटी बढ़ा दो ना, एक लाइट की जगह दस लाइटें लगा दो ऐसी, या फिर इसको कितने भी टाइम के लिए रख दो, देयर इज नो एमिशन, ठीक है। बट चाहे छोटी सी लाइट हो, चाहे कम इंटेंसिटी की हो, लेकिन एक फ्रीक्वेंसी सही वाली हो, अबव द थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी हो, उस केस में ज़रूर एकदम से इमीडिएटली एकदम से इलेक्ट्रॉन्स का एमिशन हो जाता है। तो because of these two kind of nature of the experiment we can say for sure कि लाइट का एक पार्टिकल नेचर होता है। लाइट में वो पैकेट्स ऑफ एनर्जी होते हैं, उन एनर्जी की अगर एक मिनिमम वैल्यू क्रॉस हो जाती है तो इलेक्ट्रॉन बाहर आ जाएगा, अदरवाइज चाहे कितने भी पैकेट बरसा लो, चाहे कितने भी पैकेट बरसा लो, ये सारी लाइट्स, ये सारे इलेक्ट्रॉन्स बाहर नहीं निकलेंगे, राइट। ये बच्चों अंडरस्टैंडिंग है, और आई थिंक इस पॉइंट पे ये सारी अंडरस्टैंडिंग हमने थ्योरेटिकल अंडरस्टैंडिंग होती है, इनसे रिलेटेड कंसेप्चुअल क्वेश्चन हम कर पाते हैं, वो ले ली है। तो यस, आपको आई थिंक इस पॉइंट पे कहीं ना कहीं ये डेफिनेशन आपने ज़रूर लिख ली होगी, if not do definitely write this word जो शुरुआत में मैंने आपको दो लाइन बनाई थी, when light of a sufficiently low frequency, low, uh, low wavelength, sorry low wavelength falls on the metal surface, electrons are ejected and the phenomenon is called photoelectric effect. लिख लिया तो मत लिखना, आपने ये चीज़ पहले भी शायद लिख रखी है। And electrons are ejecting from the metal surface are known as photoelectrons. मैंने ये भी आपको पॉइंट आउट करवा दिया था कि इन इलेक्ट्रॉन्स को जो एमिट हो गए हैं उनको फोटो इलेक्ट्रॉन्स, एक नया नाम दे रहे हैं हम यहाँ पे, इलेक्ट्रॉन्स बोलने के बजाय फोटो इलेक्ट्रॉन्स बोलेंगे। फोटो मतलब लाइट, तो लाइट की वजह से उत्पन्न हुए इलेक्ट्रॉन्स। ओके, एक ये आ, आपको समझ में आया। एक पॉइंट पे ये टर्म्स को अब हम डिफाइन कर देंगे और लिख लेंगे, है ना। आपको photoelectric effect की डेफिनेशन और वर्क फंक्शन की डेफिनेशन मैंने बताई, but threshold frequency and threshold wavelength इन दोनों के लिए भी देखना, फॉर्मूला और डेफिनेशन हम यहाँ पे डिफाइन करें तो इनको भी लिख लेना। थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी जैसे हम बार बार मेंशन कर रहे हैं, is basically that minimum value of the frequency, that minimum frequency below which no ejection of photoelectrons takes place, है ना। एक मिनिमम पॉसिबल वैल्यू फ्रीक्वेंसी की होनी पड़ेगी जिसके नीचे फोटो इलेक्ट्रॉन्स का एमिशन नहीं होगा, है ना। तो एज इट इज इसी लैंग्वेज में लिखना आप, minimum frequency below which no ejection of photoelectrons takes place, है ना। जो पॉइंट हाईलाइट कर रहा हूँ मैं वो आपकी मेमोरी में बाद में याद रहेगा। ये चीज़ें मैं हाईलाइट क्यों कर रहा हूँ, why am I only highlighting particular words, क्योंकि जब आप अपने जेई लाइव डेली के नोट्स को फ्लैश कार्ड की तरह यूज़ करते हो, बहुत सारे बच्चे हैं जो कि ऐसा करते हैं, you also start doing it soon. We are in the world of technology, हर चीज़ को हैंड रिटन नहीं लिखना होता है, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें ज़रूर लिख लेना। इसका ये भी मतलब नहीं कि पॉपकॉर्न खाते हुए लेक्चर्स देख रहे हैं like a web series, but yes कुछ चीज़ों को मैं हाईलाइट कर देता हूँ क्योंकि आप जब नोट्स को देखते हैं, मैं खुद भी देखता हूँ कि नोट्स को देखते हैं, चेक करते रहते हैं, वैलिडेट करते रहते हैं बच्चों को सही कंटेंट जा रहा है कि नहीं, तो वो सही चीज़ें आपको हाईलाइटेड दिखें already. Okay, at the same time बच्चों देखना थ्रेशोल्ड वेवलेंथ को लैम्डा नॉट को कैसे डिफाइन कर रहे हैं अपन। थ्रेशोल्ड वेवलेंथ के लिए आप क्या वर्ड यूज करोगे, this is the maximum wavelength, this is the maximum wavelength of the incident light for which photo emission takes place, है ना। तो इसकी थोड़ी सी लैंग्वेज अलग है क्योंकि यहाँ पे minimum frequency corresponds to maximum wavelength, ये आपको समझना है। मिनिमम फ्रीक्वेंसी और maximum wavelength, lambda is inversely proportional to frequency, आपको पता है, lambda equal to C by F, ठीक है। तो सी बाय न्यू, आपको ये रिलेशन अगर पता है lambda is equal to C by nu, तो ये पता है कि corresponding minimum frequency will result into maximum wavelength, है ना। और उसके ऊपर अगर वेवलेंथ रख दी लाइट की तो फिर एमिशन नहीं होगा, पर नीचे रख दी वेवलेंथ तो हो जाएगा। तो देखना एक्सपेरिमेंट, मजा आएगा आपको। यहाँ पे इस मेटल की सरफेस पे, ये मेटल है आपका, ठीक है, ये इनफैक्ट सीजियम है, है ना, याद है सीजियम के लिए हमने 2.14 इलेक्ट्रोवोल्ट रखी थी अपनी वर्क फंक्शन की वैल्यू, सीजियम के लिए 2.14 इलेक्ट्रोवोल्ट रखी थी। तो ये अगर आपका एक सीजियम मेटल है जिसपे रेड लाइट चमका रहे हो आप, तो रेड लाइट की वेवलेंथ क्या होती है बच्चों, सब लोग देखना, लिखना छोड़ देना। रेड लाइट की वेवलेंथ होती है 700 नैनोमीटर, तो उसकी जो करस्पॉन्डिंग एनर्जी होगी वो आप कैसे निकालोगे, E is equal to one two four two by seven hundred. Electrovolt में एनर्जी कैसे आएगी, one two four two by seven hundred, तो वो आती है one point seven seven electrovolt. तो one point seven seven electrovolt two point one four electrovolt से कम है, उसके लिए क्या यहाँ पे एमिशन होगा, क्या यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स का एमिशन होगा? नहीं होगा। कि भाई आपको work function of caesium is 2.14 electrovolt, उससे ज़्यादा एनर्जी देने पे ही इलेक्ट्रॉन्स बाहर आएंगे, वरना बोल देंगे मैं नहीं आ रहा ना, ये क्या है, मतलब तुम लोग टाइम वेस्ट करोगे। तो वो एनर्जी आपको कौन दे पा रहा है, तो यहाँ पे येलो लाइट पे आते हैं अपन, यहाँ पे अपन ने वेवलेंथ को कम कर दिया है, वेवलेंथ को कम कर दिया है मतलब फ्रीक्वेंसी को अपन ने बढ़ा दिया होगा, इनवर्स रिलेशनशिप। देखना 700 से 550 nanometre is yellow colour, and yellow के लिए एनर्जी जो आती है 1242 बाय 550 करके देखना, 1242 बाय 550 इस बार करके देखना, 2.24 इलेक्ट्रोवोल्ट आता है। 2.24 electrovolt, 25 electrovolt is definitely greater than 1.24, और यहाँ पे एमिशन इलेक्ट्रॉन का हो गया, इलेक्ट्रॉन का एमिशन होके उसकी मैक्सिमम स्पीड भी देखो यहाँ पे आपको लिखी हुई है, ये जो स्पीड है वो इलेक्ट्रॉन की मैक्सिमम पॉसिबल स्पीड लिखी है ना, मीटर पर सेकंड में स्पीड की वैल्यू ऐसे आप निकाल लिए। तो ये जो स्पीड है इसको और अगर आपको बढ़ाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, फ्रीक्वेंसी को और कम कर देना चाहिए, सॉरी वेवलेंथ को और कम कर देना चाहिए। तो वेवलेंथ 700 से 550 से 400 होगी, वेवलेंथ कम होती जा रही मतलब फ्रीक्वेंसी बढ़ती जा रही है, और मिनिमम फ्रीक्वेंसी इसके लिए 500 के आसपास यहाँ पे एक मिनिमम, इनफैक्ट 556 के आसपास एक वैल्यू आएगी यहाँ पे, जिसके लिए एमिशन जस्ट होगा। और उसके बाद कोई भी वेवलेंथ हो, कम वेवलेंथ हो, उसमें डेफिनेटली देखना 400 नैनोमीटर से 3.1 इलेक्ट्रोवोल्ट एनर्जी मिलती है, और वो 3.1 इलेक्ट्रोवोल्ट 2.14 से ज़्यादा है, तो ये डेफिनेटली एक हायर काइनेटिक एनर्जी के साथ निकल जाएगा। Can you see increase in the speed of the electron, 2.96 से 6.22 हो गया है, इलेक्ट्रॉन का एनर्जी भी इंक्रीज हो गया है। तो ये आपका कुछ वैल्यूज है, स्टैंडर्ड वैल्यूज हैं, इनसे आप समझ सकते हो कि कैसे एक मिनिमम पॉसिबल फ्रीक्वेंसी चाहिए या मैक्सिमम वेवलेंथ चाहिए, और वो वेव, वो वेवलेंथ से अगर कम वैल्यू होगी, अगर कम वैल्यू होगी तो फोटोइलेक्ट्रिक एमिशन होगा। दो टर्म्स हमने यहाँ पे समझ लिए, इनको थोड़ा सा और डिटेल में देखो डिस्कस करते हैं। लैम्डा नॉट का एक फॉर्मूला भी हम निकालते हैं, बट I hope आपने ये लिख लिया है।
क्या आपने ये लिख लिया है? राइट। तो देखना यहाँ पे आप लोग अगर एक सिचुएशन ऐसी अज्यूम करें कि यहाँ पे let's say these packets of energy which we are calling photons, है ना, एक पैकेट में कितनी एनर्जी है, E is equal to H nu, है ना, न्यू फ्रीक्वेंसी यहाँ पे गिर रही है लाइट की, एक पैकेट में energy equal to H nu है। अगर इन इलेक्ट्रॉन्स को बाहर निकालने के लिए फाई एक एनर्जी लगती है, इन इलेक्ट्रॉन्स को जस्ट बाहर निकालने के लिए एक फाई एनर्जी लगती है, तो फाइनल फोटो इलेक्ट्रॉन्स का काइनेटिक एनर्जी कितना होगा? Let's try to derive an expression for the kinetic energy of the photo electrons. Photoelectric effect में देखना kinetic energy of the resulting electrons definitely depends on energy of the photon, कि भाई इनकमिंग एनर्जी कितना है, ये एनर्जी फाई से तो ज़्यादा होना ही चाहिए, बट अगर फाई से ज़्यादा है तो और फर्दर कितनी काइनेटिक एनर्जी मिलती है इलेक्ट्रॉन को, वो डिपेंड करेगी फोटॉन की एनर्जी पे एंड वर्क फंक्शन पे। तो इन दोनों फैक्टर्स पे ये कैसे डिपेंड करती है? इन दोनों फैक्टर्स पे kinetic energy will be equal to H nu minus work function, क्योंकि यहाँ पे देखना H nu is the incoming energy, एक इलेक्ट्रॉन ने एक इस तरह का एनर्जी पैकेट कंज्यूम किया, फिर वो बाहर निकलने में फाई का लॉस कर लिया, एच न्यू एक्सेप्ट किया बट फाई एनर्जी का लॉस हो गया क्योंकि उसको मेटल की सरफेस से बाहर निकलना है। उसकी एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी, रिजल्टिंग फोटो इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी, इनफैक्ट उसकी मैक्सिमम पॉसिबल काइनेटिक एनर्जी, ठीक ना, K maximum possible is equal to H nu minus phi. इस तरह से हम the equation of photoelectric effect लिखते हैं। तो this is something we arrive at very naturally, very like you know obvious manner में, जिस तरह से अल्बर्ट आइंस्टाइन ने अराइव किया था इस इक्वेशन पे कि अगर इनकमिंग एनर्जी एच न्यू है और फाई एनर्जी लग रहा है इसको बाहर निकलने में, तो बाहर जाते हुए इलेक्ट्रॉन्स की मैक्सिमम एनर्जी, क्योंकि और हो सकता है और भी लॉस हो कोई, है ना, हो सकता है कई बार इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन में ही कोलिजन हो गया, बाहर जो इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं उसकी मैक्सिमम पॉसिबल एनर्जी क्या है, इनकमिंग माइनस जो उसको बाहर निकलने में लगी, माइनस फाइव। और इसी इक्वेशन को देखना हम कैसे लिख सकते हैं, this can be written again with wavelength as H C by lambda minus phi. ठीक है बच्चों, इस इक्वेशन को हम दो फॉर्म में लिख रहे हैं। This is the equation of photoelectric effect, है ना, ये आपकी एक इम्पॉर्टेंट रिजल्ट हो जाता है। इस पर अराइव करना काफ़ी नेचुरल है। I hope everybody can understand. Incoming energy H nu है और आउटगोइंग एनर्जी निकालने के पहले आपको पता है कि फाई का एक वर्क फंक्शन का एक लॉस हो गया है। एच न्यू में आपने फाई को सब्ट्रैक्ट कर दिए और आउटगोइंग इलेक्ट्रॉन्स का काइनेटिक एनर्जी है ना, दोनों साइड में इस इक्वेशन की क्या एनर्जी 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 है ना, काइनेटिक एनर्जी और फोटोन का एनर्जी और वर्क फंक्शन का ये रिलेशन होता है। And this is the biggest discovery of your twentieth century के शुरुआत में ये सबसे बड़ी चीज़ थी। इसी की वजह से मैंने आपको बोला है कि अल्बर्ट आइंस्टाइन को photoelectric effect के लिए ही, एक्सप्लेनेशन के लिए ही नोबेल मिला है। By the way, if you are thinking he got the Nobel because of theory of relativity, and one thing, theory of relativity is still a theory, not proven completely. तो यस, 1905 में uh, उन्होंने इसको एक्सप्लेन किया, इसकी वजह से जिस पॉइंट पे ये प्रूव हो गया कि ही इज राइट, 1921 में उनको नोबेल पुरस्कार मिला। तो this is also called Einstein's photoelectric equation, Einstein's photoelectric equation in terms of lambda and work function. Also this proves particle nature of light, whether you like it or not. जैसे कि अल्बर्ट आइंस्टाइन का खुद का एक नेचर था बच्चों, whether you like it or not, deal with it, because this is, this is one equation which is proving, proves the particle nature of light, है ना। तो इतने सारे एक्सपेरिमेंट्स जो कि आपने इंटरफेरेंस, डिफ्रैक्शन, पोलराइजेशन सब करे और उन्होंने वेव नेचर ऑफ लाइट को एस्टैब्लिश किया। सभी लोग उस पॉइंट पे ये सोचने लग गए कि yes definitely light is a wave phenomenon. Suddenly that myth is broken by one more experiment, the photoelectric effect experiment, जिसको अल्बर्ट आइंस्टाइन ने एक्सप्लेन uh, किया। And then he said he was the truce maker. In fact उन्होंने कहा कि भाई लड़ाई लड़ाई माफ करो, deal with it. Light has both particle nature as well as wave nature. तो डुअल नेचर होता है लाइट का, इस वजह से वेव नेचर भी करेक्ट है, पार्टिकल नेचर भी करेक्ट है। डिपेंड करता है कौन सा आप एक्सपेरिमेंट करता हो, डिपेंड करता है कि ऑब्स्टिकल की सराउंडिंग की क्या डायमेंशंस है। जैसे कि अपन ने वेव ऑप्टिक्स में पढ़ा, डायमेंशंस पे भी डिपेंड करेगा कि किस तरह का लाइट वेव नेचर शो करेगा या पार्टिकल नेचर। तो yes, this is one thing which you have to deal with. And work function को हमने डिफाइन किया ही था बच्चों, आपको याद दिला दूं फिर से, work function is the minimum energy required by the electron to escape from the metal surface. तो ये नेचर ऑफ द मेटल पे, मेटल पे ही सोनली डिपेंड करता है, अलग-अलग मेटल के लिए अलग-अलग वैल्यू होती है। और ये वर्क फंक्शन जब आप दे दो, एटलीस्ट इतनी एनर्जी दे दो, तो इलेक्ट्रॉन गारंटीड निकल ही जाएगा। तो एक और केस कंसिडर करिए बच्चों कि आपको अगर एक ऐसी एनर्जी देनी है जिससे ये इलेक्ट्रॉन जो है मेटल से जस्ट निकल आए, है ना, मतलब इलेक्ट्रॉन बाहर तो निकल आया है, ये एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकल आया है, बट इसकी काइनेटिक एनर्जी नेग्लिजिबल है। इसकी काइनेटिक एनर्जी इस पॉइंट पे जीरो मान के अगर अपन चलें तो हम क्या कह रहे हैं, इसने जो एनर्जी एक्सेप्ट की है वो पूरी की पूरी एनर्जी इसने मेटल से बाहर निकालने में यूज कर ली है। The entire energy goes into the work function, जो भी एनर्जी इसने एच न्यू रिसीव करी है।
ना। तो के इक्वल टू ज़ीरो मतलब H nu minus work function phi is equal to zero लिख सकते हैं हम। एंड इसी तरह से H C by lambda minus phi equal to zero भी बोल सकते हैं। यहाँ से अपने पास वो दो फॉर्मूले for threshold wavelength and threshold frequency आ जाते हैं। थ्रेशोल्ड वेवलेंथ ये वाली लैम्डा नॉट, मिनिमम कितनी आपको है ना, यहाँ पे मैक्सिमम कितनी वेवलेंथ रखनी पड़ेगी सो that आपका इलेक्ट्रॉन बाहर निकल आए। This is the formula for lambda naught, this is also the formula for nu naught. Minimum frequency कितनी होनी चाहिए, वर्क फंक्शन डिवाइडेड बाय एच, कि वो इलेक्ट्रॉन जस्ट बाहर निकल आए ना। काइनेटिक एनर्जी उसकी ना हो तो भी चलेगा। अगर टोटल एनर्जी इसकी ज़ीरो हो गई है, काइनेटिक एनर्जी ज़ीरो कैसे होगी जब इनकमिंग एनर्जी पूरी की पूरी वर्क फंक्शन में लग गई है। थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला एंड करस्पॉन्डिंग वेवलेंथ का भी फॉर्मूला आपको यहाँ पे दोनों लिख लेने हैं। तो वैसे तो इंट्यूटिव है बट फिर भी एक बार, आ, इसको लिख लेना है ना। वैसे तो ये फॉर्मूले कैसे आने चाहिए वो आपको समझ में आ ही रहा है, बट फिर भी लिख लेना। और जैसे कि, आ, हम देख रहे हैं कि ये भी मेटल पे डिपेंड कर रहा है ना, जिस तरह से फाई डिपेंड्स ऑन मेटल है, फाई डिपेंड्स ऑन मेटल है, then this whole thing also depends on the nature of metal, कौन सा मेटल आपने यूज़ किया है उसी पे threshold wavelength, threshold frequency depend करेगा। ओके, इन दोनों को आपने लिख दिया था पहले ही, इनके फॉर्मूले भी लिखते हैं। थ्रेशोल्ड वेव, अ, फ्रीक्वेंसी क्या है, मिनिमम फ्रीक्वेंसी जो आपको चाहिए, इस फ्रीक्वेंसी से ज़्यादा वैल्यू होगी तो फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन हो जाएगा, इस वेवलेंथ से कम वैल्यू होगी तो फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन हो जाएगा, है ना। फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन कब होगा, when lambda is less than lambda naught and frequency is greater than frequency naught, तब जाके फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन हो जाएगा। ओके, तो I think ये सारी चीज़ें आपको मेरे को आज के लेक्चर में बतानी थी। Will wrap up with, uh, two three questions. Let's see how many of you can answer these questions quickly. Let's do couple of questions and उसके बाद कुछ क्वेश्चंस मैं आपको होमवर्क दे दूंगा। ये सिलसिला जारी रहेगा। आप में से बहुत सारे बच्चे जो अप्रैल से आ रहे हैं, इनफैक्ट जो बच्चे 2020 से आ रहे हैं क्लास 11 से, वो तो देखते रहेंगे। कुछ बच्चे छटते भी जाएंगे क्योंकि JEE में, अ, एन आई टीज़ में, आई आई टीज़ में इतनी सीट ही नहीं है। वैसे भी वो जो, अ, लोग हैं जो थोड़े से नॉन सीरियस है वो कम होते जाएंगे, कम होते जाएंगे, ऐसे ही हमेशा होता है। But if you sustain, if you just do the first step, बच्चों पहली स्टेप तो कभी भी, अ, पीछे मत खींचना। पहली स्टेप क्या है, लेक्चर्स को देखना। जब पहली स्टेप अच्छे से करने लग जाओ तब अपने J P P, D P P discussions में आते रहना। चैप्टर पूरा होने के बाद हम पी वाई क्यू सेशंस करते हैं इसी चैनल पे। सारे के सारे टॉपिक्स का सोफार हमने किया है और आगे भी करते रहेंगे। So keep doing the hard work, keep it up. बहुत सारे बच्चे अपने सच में बहुत मेहनती है, उन बच्चों के लिए डेफिनेटली अपन करते रहेंगे। लैम्डा देखना आपको दे रखी है, तो photoelectric effect will take place only if lambda is less than equal to lambda naught. क्या आपने सी लिखा है बेटा? क्योंकि यहाँ पे आपको मैंने ये क्वेश्चन इसीलिए दिया है ताकि कई बच्चों को थ्रेशोल्ड वेवलेंथ का फंडा कैसे समझ में आना चाहिए कि मैक्सिमम वेवलेंथ, कि भाई इतनी वेवलेंथ और इससे कम वैल्यू के लिए आपको फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन होगा, इससे कम वैल्यू होनी चाहिए। हमने 700 नैनोमीटर के लिए देखा तो नहीं हो रही थी, बट येलो के लिए होने लग गई 550 नैनोमीटर, एंड वॉयलेट के लिए हमने देखा तो और ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी निकलने लगी। तो this is a wavelength which is less than और equal to lambda naught. Similarly frequency के लिए क्या हो जाएगा, this is greater than equal to nu naught. ये वाला वेवलेंथ के लिए था। क्वेश्चन नंबर 5 पे आते हैं। Question number 5 is also very interesting previous year question. चलो करते हैं। इसमें आपको वर्क फंक्शन सब्सटेंस का 4 इलेक्ट्रोवोल्ट्स में जैसे दे रखा है, मैंने बोला था आपको इलेक्ट्रोवोल्ट्स में वैल्यूज दी होंगी। Longest wavelength that can cause the photoelectric emission. Longest wavelength का मतलब ही ये है कि यहाँ पे ये थ्रेशोल्ड वेवलेंथ लैम्डा नॉट की बात कर रहा है। What is the longest wavelength lambda naught? हमने देखा यहाँ पे एच सी डिवाइडेड है ना, अपने पास जो फॉर्मूला था उसको हमेशा आप डिराइव भी कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं। आपको H C by lambda naught से जस्ट एमिशन हो रहा था, काइनेटिक एनर्जी जीरो थी, जस्ट एमिशन हो पा रहा था। Lambda naught is H C by five आप कर सकते हो। और एच सी की वैल्यू भी देखना 1242 या 1240 है ना, अप्रोक्सीमेट वैल्यू 1240 इलेक्ट्रोवोल्ट नैनोमीटर में आप लिख लो, क्योंकि आपको मोस्ट क्वेश्चंस में क्या होगा, ये सारी वैल्यूज आपको नैनोमीटर्स में जैसे पूछी है, तो 4 से आपने इसको डिवाइड किया, यहाँ पे इलेक्ट्रोवोल्ट इलेक्ट्रोवोल्ट कैंसिल होके और ये भी कैंसिल होके क्या आ रहा है 310 नैनोमीटर। आप समझ रहे हो, सी आंसर आ गया आपका अभी। आप समझ रहे हो कि किस तरह से आपको ये 1240 वाला जो अप्रॉक्सीमेशन है एच सी का वो भी याद रखना पड़ेगा कि फटाफट से आप कैलकुलेशन कर सको। पर ना एच की वैल्यू सी की वैल्यू ये इंडिविजुअली आप रखोगे, कैलकुलेट करोगे, कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो ये एक और क्वेश्चन है जो कि आपने अभी अभी जस्ट किया है। And this is the last question that we are doing today. Question number 6 is the last and final question of the day, but make it count. Do this carefully and make this count. Give you some time for this. क्या लगता है? देखो क्वेश्चन में ही गिवन है कि when exposed to green light of intensity I and but not with yellow light of intensity I, मतलब ग्रीन लाइट के लिए इसका एमिशन हो रहा है, येलो लाइट के लिए नहीं हो रहा है। ग्रीन लाइट की वेवलेंथ क्या होती है, येलो से कम होती है या उसकी फ्रीक्वेंसी येलो से ज़्यादा होती है, ऐसा होना चाहिए भी, ठीक है। तो अगर ऐसा हो रहा है बच्चों कि ग्रीन लाइट के लिए हो पा रहा है। तो ग्रीन लाइट की आप अगर फ्रीक्वेंसी की बात करें और येलो लाइट की यहाँ पे फ्रीक्वेंसी की बात करें तो किसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है? विबग्योर में कैसे फ्रीक्वेंसी चेंज होती है? वॉयलेट की सबसे ज़्यादा होती है और रेड की सबसे कम होती है, है ना। आप यहाँ पे विबग्योर को याद रख लें और इस क्वेश्चन को करें। विबग्योर को अगर याद रखेंगे तो आपको पता है कि ग्रीन से हो रहा है, <clears throat> ठीक है, और येलो से नहीं हो रहा है, मतलब somewhere in between is that threshold frequency. And फिर किन सारे कलर्स के लिए होगा, किन सारे कलर्स के लिए नहीं होगा। यहाँ पे अगर ये सारे कलर्स हैं जिनकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है, F greater than F naught, and ये सारे कलर्स हैं जिनकी फ्रीक्वेंसी कम है तो इनके लिए नहीं होगा, है ना, इनके लिए फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन होगा, इनके लिए नहीं होगा। तो let's come to the options. अगर आपने वन सेलेक्ट किया है तो वन गलत है। देखना है यहाँ पे yellow light of some intensity which is more than I तो होगा ही नहीं, इंटेंसिटी पे डिपेंड ही नहीं कर रहा है। जब आपने देख लिया कि येलो लाइट के लिए नहीं हो रहा है तो फिर येलो लाइट की इंटेंसिटी बढ़ा के भी नहीं होगा, it only depends on frequency. और येलो के लिए पहले नहीं हो रहा था तो अभी भी नहीं होगा। तो वन तो गलत है, टू सही है क्या? Is green light of any intensity working? जब green light of high intensity work कर रहा है तो green light of any intensity will also work definitely. और इसी तरह से अगर आपने किया है तो डी आंसर कर दिया है क्या? डी फॉर दिल्ली आंसर कर दिया है क्या सभी ने? अरे सी लिखने वालों थोड़ा सा देख लो। I think Swati, Ashish, free ways and Mudasir and बहुत सारे बच्चों ने, सुल्तान ने, सबने डी फॉर दिल्ली आंसर ज़रूर किया है। देखना यहाँ पर red light of any intensity भी वर्क नहीं करेगा, रेड भी आपको येलो और ऑरेंज के साथ ही आता है। इनफैक्ट सबसे फार ऑफ में आता है, मतलब सबसे बड़ी वेवलेंथ है, सबसे कम फ्रीक्वेंसी है, तो उसके लिए वर्क नहीं होगा, तो रेड लाइट नहीं होगा। ऐसे मैंने कहा विबग्योर लिख लो, इस तरह के कलर की बात हो रही तो विबग्योर लिख लो। एक सेक्शन के लिए जो कि ग्रीन साइड में आ रहा है उनके लिए होता है, और येलो, ऑरेंज और रेड के लिए नहीं होता है, ठीक है। तो वॉयलेट के लिए होता है, रेड के लिए नहीं होता है, और टू और फोर मतलब डी आंसर आपने लिखा है। तो इस तरह से बच्चों क्वेश्चंस आपको कुछ अलग-अलग फॉर्मेट में, अलग-अलग तरीके से कंसेप्चुअल क्वेश्चन, न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हम ऑब्वियसली इस तरह के और क्वेश्चंस अपने प्रैक्टिस सेशंस में, जे पी पीज में करेंगे, और कुछ क्वेश्चंस मैं आपको आज होमवर्क में दे रहा हूँ, तो आप लोग इनको ट्राई करें, कमेंट्स में आंसर लिखें, and please be regular from this new topic. नया टॉपिक, नई उम्मीदें, नया जोश लेके आता है। बट रोज़ जो बच्चा अप्रैल से डेढ़ बजे लाइव होके साढ़े दस बजे तक इस चैनल पे पढ़ रहा है, उसे अपने मन चाहे कॉलेज में जाने से कोई नहीं रोक सकता। That requires dedication, that's why only some are able to do this. क्या आप वो कर सकते हैं? Just think about this. Thank you so much for being here. Make sure आपने वो लाइक बटन दबा दिया, मेक श्योर शेयर कर दिया है, हैशटैग jee live daily से ज़रूर शेयर करना। यहाँ वो शेयर बटन है, इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे, फेसबुक पे, जहाँ कहीं पे भी शेयर कर रहे हो, at the rate jayant nagda। बच्चों आप मुझे अपने अनअकैडमी के लर्निंग ऐप पे भी फाइंड ज़रूर करें, वहाँ पे हमने बहुत सारी स्पेशल क्लासेस ऑलरेडी ली है, आगे और लेंगे। At the rate jayant nagda is my I D everywhere. उसके अलावा आपको टेलीग्राम डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना चाहिए, टेलीग्राम पे सर्च करना Unacademy JEE, उस चैनल को फॉलो अप कर लेना, उस पर आपको सारे ही अपने इन सेशंस की timings, detail, schedule, notes and also motivational related चीज़ें मिलेंगी। साथ साथ अपने, अ, डिस्क्रिप्शन में भी एक अनअकैडमी की प्रोफाइल की लिंक है, और उसके अलावा मैंने एक वन शॉट की अलग से लिंक आपको और बना के ये वाली दे रखी है, tinyurl dot com slash Jayant one six one is single most resource जो कि आपको फिजिक्स के बेस्ट रिविजन सेशंस देता है, चाहे वो प्रैक्टिस सेशंस हो चाहे वो थ्योरी सेशंस हो। और टाइम टू टाइम हमने इंटरेक्टिव सेशंस भी किए, बच्चों से बातचीत, गाइडेंस के लिए हमने इस तरह के सक्सेस मंत्रा सेशंस और डाउट क्लियरिंग सेशंस और पोल बाउंड प्रैक्टिस सेशंस तो हम करते ही आते हैं। तो ये पूरा एक एनवायरनमेंट है बच्चों जो कि आपको किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में कॉन्फिडेंस दिलाता है कि आप टाइम लिमिट में क्वेश्चंस ढेर सारे होते हैं, आंसर कर पाएंगे with primal accuracy and competitive advantage आप ले पाएंगे अपने पीयर्स पे। आप जहाँ पे गलती कर रहे हैं, आपकी जो वीक स्पॉट्स है वो हाईलाइट होती हैं, आप उनको धीरे धीरे कम कर पाएंगे। Remember that this happens over a period of time. आप पहले से दसवें माले तक एक शॉट में नहीं जा सकते, आपको एक एक सीढ़ी से ही जाना पड़ेगा। तो ये बच्चों अपने कुछ स्टूडेंट्स रेगुलरली फॉलो करते हैं इन चीज़ों को और डेफिनेटली उनको भी इस तरह के कुछ रिजल्ट्स मिलेंगे, शत प्रतिशत रिजल्ट मिलेंगे अपने बच्चों को। ऑलरेडी पहले ही बैच से मिले तो आगे क्यों नहीं मिलेंगे। तो यस बच्चों, अपने एक स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट में कोर्सेज होते हैं अनअकैडमी के सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म पे, यहाँ पे इवॉल्व क्लास ट्वेल्थ का, इमर्ज क्लास इलेवेंथ का, ड्रॉपर्स का, Junoon-e-JEE बैच भी हमने चालू कर दिया है। तो आपको अपने टारगेट ईयर के स्पेसिफिक बैचेस को ज्वाइन करना चाहिए। और अच्छी बात यह है कि उन एक ही बैच में आपको सारे लेक्चर्स, नोट्स, डीपीपीज, उनके डाउट क्लियरिंग सेशंस और टेस्ट भी देने को मिल जाएंगे। एंड उससे भी बेहतर बात यह है कि आपको बहुत सारे बैचेस जो कि अपने कोटा के एजुकेटर्स, वो ऑथर्स जिनकी बुक्स आप ऑलरेडी पढ़ते हैं वो पढ़ाते हैं, ये सारी चीज़ें आपको डेफिनेटली अपने अंजाम पे, अपने गोल पे पहुंचाएगी। तो मेक श्योर आप अनअकैडमी की लर्निंग ऐप को डाउनलोड कर चुके हैं, उसको डाउनलोड करके प्ले, प्ले स्टोर पे, अ, डाउनलोड करके इंस्टॉल कर ले, उस ऐप को खोल के उसे एक्सप्लोर कर ले। उस पर बहुत सारे फीचर्स, बहुत सारे टेस्ट्स फ्री में हैं, बहुत सारी क्लासेस जो अपन करते हैं वो भी फ्री में हैं। तो उस पर आप सर्च कर ले जयंत, चाहे आपका जेई या नीट एस्पिरेंट है आप, या आपका जो भी टारगेट है बेटा फ्यूचर में आप जो भी एग्जाम लिखने वाले, चाहे बोर्ड एग्जाम ही क्यों नहीं है, आपके लिए वहाँ पे बहुत सारे फ्री सेशंस ऑलरेडी हमने कर रखे हैं। And once you think about getting into this, आपको लगता है कि अपने जो भी बच्चे जो कि डेडिकेटेडली JEE और नीट की प्रिपरेशन करते हैं, इलेवन ट्वेल्थ से ही स्टार्ट करते हैं, अगर आप भी वो करते हैं, आपको यस ये सारे plans rupees sixty five per day, seventy seventy five per day के प्लान्स हैं, जो कि नो कॉस्ट ई एम आई और मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट आप जयंत कोड से लेके परचेस कर सकते हैं। एंड इनमें आपको सब कुछ मिलेगा, all courses, all the classes, चाहे वो पहले हो चुकी है रिकॉर्डिंग उनकी, लाइव क्लासेस में आप डाउट्स पूछ पाओगे, PDF notes and material in the PDF form, और आपको बहुत सारे टेस्ट्स, है ना, सब कुछ पूरा पैकेज बेसिकली आपको रुपीज़ सिक्सटी फाइव पर डे से स्टार्ट होता है। अपना एक आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन भी है जहाँ पे आपको अपने प्रिंटेड आइकॉनिक नोट्स और एक पर्सनल कोच मिलता है। वो कोच आपको टाइम टू टाइम गाइड करता है आपकी जो भी रिक्वायरमेंट होती है, स्पेशली जो बच्चे थोड़ा सा लेट चालू किए या विद बैकलॉग है, या फिर ऐसा होता है कि कई बार आपको मोटिवेशन की कमी होती है, everything is kept in check by this personal guide. वो आपका एक पर्सनल मेंटर होता है, वो आपको टाइम टेबल बना के देता है और मेक श्योर करता है you stick to time that time table. इसको भी आप मैक्सिमम डिस्काउंट जयंत कोड के साथ ले सकते हैं। जब आप जयंत कोड यूज़ करते हैं, that is something which is very special to me personally. आप लोग अपने कॉज को सपोर्ट कर रहे हैं और साथ-साथ अपने से जुड़ जा रहे हैं, तो इन लेक्चर्स को जब आप देखते आ रहे हैं डेफिनेटली इस कोड को यूज़ करके एनरोल कर सकते हैं अभी सिक्स मंथ के लिए। ट्वेंटी टू एस्पिरेंट्स, आपके नेक्स्ट सिक्स मंथ्स बहुत क्रूशियल हैं और वो लास्ट फ्यू मंथ्स होते हैं जो कि आपको डेफिनेटली एक एडेड एडवांटेज देते हैं। तो वो सिक्स पे वन मंथ आपको एक्स्ट्रा अभी मिल रहा है, ये ऑफर चल रहा है कि एटीन मंथ्स, डेढ़ साल के लिए जो बच्चे अपने इलेवेंथ के बीच में कहीं पे हैं या फिर आप लोग ट्वेल्थ के बीच में हो लेकिन नेक्स्ट ईयर ड्रॉप लेना चाह रहे हो, see if you are studying these lectures for JEE के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं बट बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से do that. But एक चीज़ ज़रूर रिकमेंड करूँगा कि ट्वेल्थ का सिलेबस JEE के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा बहुत पढ़ने लग जाओ। ट्वेल्थ में तो बोर्ड में मचा ही दोगे, बट JEE के लिए नेक्स्ट ईयर जब ड्रॉप लोगे ना तो ज़्यादा टेंशन नहीं होगी, आप फिर नेक्स्ट ईयर में इलेवेंथ का पोर्शन पे ध्यान ज़्यादा दे सकते हैं। तो एटीन प्लस थ्री मंथ का जो प्लान है वो अपने क्लास ट्वेल्थ एस्पिरेंट्स के लिए भी है कि वो अपने इस साल JEE बोर्ड एग्जाम दे दे या JEE Main भी दे दे, बट नेक्स्ट ईयर तो JEE में मचा ही देंगे। तो these are all available offers right now for twenty two twenty three aspirants, और आपको जयंत कोड से एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल जाएगा। ये अपने कुछ बच्चे जिन्होंने JEE एडवांस में बेहतरीन रिजल्ट्स दिए हैं, I hope you know each and every one of them. इनके इंटरव्यू सेशन इस चैनल पे हम रेगुलरली कर रहे हैं, तो मेक श्योर आपका भी टारगेट कुछ ऐसा हो। और मेक श्योर बच्चों अनअकैडमी की लर्निंग ऐप पे भी आपका एक डाउट सेक्शन में आप फोटो खींच के अपने डाउट्स को अपलोड करके उसके वीडियो सॉल्यूशंस, उसके रिटर्न सॉल्यूशंस देख पा रहे हैं। तो ये सब कुछ आपके लिए है। डिस्क्रिप्शन में अनअकैडमी कॉम्बैट का भी लिंक है। It's a test that happens every Sunday 11 AM। तो ये भी बहुत अच्छा प्रैक्टिस प्रैक्टिस के लिए एक टेस्ट है। उसके अलावा जो बच्चे अच्छा परफॉर्म करते हैं उनके लिए स्कॉलरशिप रिजल्ट्स हैं, तो इसे भी आप फ्री में दे सकते हैं। अनलॉक करने के लिए इस कोड को यूज़ कर सकते हैं। Thank you so much for being a part of this session. It was a lovely interacting with you all. With more interactions आप लोग और अच्छे से इस चैनल पे यूज़ कर पाएंगे, चीज़ें सीख पाएंगे। और जब भी आपको कोई चीज़ लर्न करने को मिली, इस वीडियो को लाइक करें, नहीं पसंद आया डिसलाइक भी करें, और मेक श्योर शेयर ज़रूर करें जब भी आप लाइक करें विद हैश टैग jee live daily. अपने हैश टैग है, रेवोल्यूशन का हैश टैग है। Thank you so much. Make sure you are regular, make sure you keep practicing also. Bye bye, see you soon.